हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GAUR CLASSES पर। GAUR CLASSES यानी मैथ भी एंड मस्ती भी। तो बच्चों आज की जो क्लास है CUET से रिलेटेड, आज हम करने वाले इसमें NTA का मॉक टेस्ट जो NTA ने रिलीज़ किया था आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए और बहुत से बच्चों ने कर भी लिया होगा। तो आज हम उसको पूरा डिटेल में डिस्कस करते हैं कि क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, साथ साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे कि कौन से क्वेश्चन को किस टेक्निक से करा जाए ताकि आपका जो टाइम है वो कम से कम लगे, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन आपको करने हैं लेकिन टाइम भी कम लगाना है। अननेसेसरी चीज़ें आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको समझाने के लिए लिखूंगा लेकिन साथ साथ मैं आपको बताता भी जाऊंगा क्या आपके लिए लिखना मैंडेटरी है और क्या आप स्किप कर सकते हो। ठीक है, ऐसी चीज़ें जो आप स्किप कर सकते हो, अपना टाइम बचा सकते हो, वहाँ पर अपना टाइम आपको बचाने की पूरी पूरी कोशिश करनी है। 45 मिनट्स का टाइम है भाई और 40 क्वेश्चंस करने हैं, तो एक मिनट ही एवरेज टाइम मिलता है हमें। ठीक है, एक मिनट का जो एवरेज टाइम होगा, कोई क्वेश्चन थोड़ा जल्दी हो जाएगा, कोई क्वेश्चन थोड़ा टाइम लेगा, तो बैलेंस मिलाकर एक मिनट का हमें एवरेज टाइम मिलता है हर एक क्वेश्चन के लिए। तो उसमें हमें अपना कंप्लीट पेपर करना है। पेपर का पैटर्न आप सबको पता ही होगा कि आपके पास जो टोटल आपको क्वेश्चन करने होंगे उसमें सेक्शन ए के अंदर 15 क्वेश्चन है, वो आपके लिए कंपलसरी है। चाहे applied maths के स्टूडेंट्स हैं चाहे कोर मैथ्स के स्टूडेंट्स हैं, सबको वो 15 क्वेश्चन करने ही हैं। उसके बाद जो सेक्शन बी टू आएगा applied maths के लिए, बी वन होगा कोर मैथ्स के लिए, तो उस बी टू में से आपके पास 35 क्वेश्चंस आएंगे, 35 में से 25 क्वेश्चंस आपको वहाँ पर करने हैं, यानी 10 क्वेश्चन की वहाँ पर चॉइसेस आपको मिलेंगी। अब वो 10 क्वेश्चन की चॉइसेस भी आपको समझनी है कि कौन से 10 क्वेश्चन आपको लीव करने हैं, कौन से 10 क्वेश्चन छोड़ने हैं। यहाँ पर क्वेश्चन छोड़ना, क्वेश्चन लीव करना भी एक आर्ट है, जो अच्छे तरीके से उसको कर लेगा यानी वो अपना पेपर पूरा टाइम पे ज़रूर कर लेगा। तो बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, पेपर आपका डेफिनेटली टाइम पर होगा। हम एक एक चीज़ यहाँ पर डिस्कस करेंगे, हर क्वेश्चन यहाँ डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से आपको अप्रोच रखनी चाहिए क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे जो पहला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, अब इस पहले क्वेश्चन में आप देखो कि भाई आपसे यहाँ पर पूछा गया है, इसने डिफरेंशियल इक्वेशन यहाँ पर दी है और आपसे डिग्री पूछी गई है। अब यहाँ पर सभी का कोई ना कोई मतलब डिग्री तो है ही है, यहाँ पर जब आपको चारों में 1 2 3 4 यहाँ पर डिग्री दी गई है। अब यहाँ पर आप आइडेंटिफाई करने की कोशिश करो कि कौन सी इक्वेशन सिंपल रहेगी आपको पहले सॉल्व करना, वहीं से स्टार्ट करेंगे। जैसे पहले वाली इक्वेशन आप देख रहे हो कि भाई इस साइड में रूट लगा हुआ है, इधर पावर वन बाय थ्री है, तो इसको हमें सिंप्लीफाई करने के लिए इसकी पावर वन बाय इसकी पावर सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमें दोनों तरफ। तो वहाँ पर आपको समझने में हो सकता है थोड़ा सा टाइम लगे, तो इसको आप छोड़ो, इसको नहीं करना अभी, इसको भी नहीं करना, पावर वन बाय फोर है, इनको बाद में देखेंगे अगर ज़रूरत पड़ी तो। अब यहाँ पर देखो सी पार्ट में देखो, यहाँ पर आप बड़े प्यार से बड़े आराम से बता सकते हो इसकी डिग्री क्या है। यहाँ पर सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, ऑर्डर इसका 2 है, ऑर्डर पूछा नहीं है, लेकिन उसकी पावर हम देखेंगे, उसकी पावर यहाँ कुछ नहीं है, मतलब 1 है। तो इसका मतलब इसका जो कॉम्बिनेशन आप बनाओगे इसके साथ, तो इसका बनेगा इसके साथ, यानी इस, इसकी जो डिग्री है वो है 1। तो सी का जो ऑप्शन आ गया वो आ गया आपके पास 1।
उसके बाद अगर हम नेक्स्ट पे चलते हैं, यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है और इसकी पावर थ्री है, तो इसकी डिग्री होनी चाहिए थ्री, यानी इसका ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपके पास ये। अब देखो सी का वन और डी का थ्री, पहले इसको चेक कर लो, ये कहाँ पर है, सी का वन नहीं है, छोड़ दो, सी का वन है, डी का थ्री नहीं है, छोड़ दो। यानी इन दोनों में आप देखते हैं C one D three, C one D three, मतलब ये दोनों में से एक हमारा आंसर है। अब आपको बस तीसरी इक्वेशन चेक करनी है। अब उसमें भी आप क्या करो, इस वाली इक्वेशन को पिक करो, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ पावर वन बाय फोर है। इस वन बाय फोर को हटाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इधर भी पावर फोर करेंगे, इधर भी पावर फोर करेंगे, तो लेफ्ट हैंड साइड में आपने पावर फोर करी, ये आ गया, राइट हैंड साइड में आपने पावर फोर करी और यहाँ पावर ऑफ फोर करोगे तो यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या आपको इसको कुछ सॉल्व करने की ज़रूरत है, कुछ ज़रूरत ही नहीं है ना, डिग्री तो आपको यहाँ से मिलेगी क्योंकि हाईएस्ट ऑर्डर ये है, तो इसकी पावर कितनी आ गई है फोर, तो इसकी डिग्री कितनी होनी चाहिए फोर। अब इसकी डिग्री आएगी फोर, यानी इसका ऑप्शन बनेगा बी का फोर, बी का फोर कहाँ पर है, यहाँ पर है, तो ऑप्शन बना हमारा डी। तो इस तरीके से आप अप्रोच रखो कि आपको ऑप्शंस को देख के हुए चलना है कि क्या यूज़ करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है आपसे कि the degree of the differential equation of family of curve represented by y equals to c x minus c का whole square where c is a parameter. यहाँ पर अब आपको डिग्री बतानी है और आपको जो डिफरेंशियल इक्वेशन दी हुई है उसमें आपको एक वेरिएबल दिया हुआ, एक आर्बिट्रेरी कांस्टेंट दिया हुआ है y equals to c x minus c का होल स्क्वायर। तो c एक आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, मतलब आपको एक बार डेरिवेटिव करना है इसमें, एक बार से आप ज़्यादा डेरिवेटिव नहीं कर सकते। अगर इस क्वेश्चन में ऑर्डर पूछा होता तो बिना कुछ सॉल्व करे आप आंसर दे सकते थे वन, क्योंकि एक आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, एक उसकी डिग्री आएगी और एक उसका ऑर्डर आएगा। डिग्री निकालने के लिए हमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा। अब सॉल्व करेंगे तो d y by d x निकालते हैं इसका, इसका d y by d x आ गया आपके पास, सी तो कांस्टेंट है ऐसे ही रहेगा, इसका डेरिवेटिव करेंगे टू एक्स माइनस सी, यानी यहाँ पर मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूँ d y by d x equals to two c x minus c. अब आपको क्या काम करना पड़ेगा, या तो आप यहाँ से सी की वैल्यू निकाल के इस ओरिजिनल इक्वेशन में डालो, या वहाँ से सी की वैल्यू निकाल के यहाँ डालो, दोनों में से कोई एक काम करना है, मतलब सी को आपको यहाँ से ख़त्म करना है। अब यहाँ से हम वैल्यू तो नहीं निकाल सकते, लेकिन ये वाला जो पार्ट है ना, इस पर ज़रा ध्यान दो, ये x माइनस सी का स्क्वायर है, तो मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकता हूँ y इक्वल्स टू में c x minus c x minus c. तो मेरे को इसकी वैल्यू चाहिए यहाँ पर c into x minus c, तो इस वाले x माइनस सी को इसके नीचे ले आते हैं, तो इसकी वैल्यू बन गई आपके पास टू और y, ठीक है, y अपॉन में x माइनस सी।
ये इसकी वैल्यू आ गई टू वाई अपॉन में एक्स माइनस सी, और लेफ्ट हैंड साइड में क्या आपके पास d y by d x. अब यहाँ से आप सी की वैल्यू बड़े आराम से निकाल सकते हो, क्योंकि यहाँ तक क्या हो रहा था, सी दो बार आ रहा था, यहाँ पर भी सी दो बार आ रहा था, तो वहाँ दिक्कत आ रही थी। अब आप सी की वैल्यू निकाल सकते हो, इसके लिए क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, इधर आ गया एक्स माइनस सी, ये इधर चला गया टू वाई, और ये बन जाएगा d x by d y. उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, d x by d y में भी डिफरेंशियल इक्वेशन हो सकती है। अब यहाँ से माइनस सी को इधर ले जाओ, इसको इधर लाओ, तो सी की वैल्यू बन जाएगी x minus two y d x by d y. अब आपको इस वैल्यू को स्टार्टिंग की जो इक्वेशन है वहाँ पर पुट कर देना है। तो वहाँ पर आपके पास बना y equals to c, c की जगह आ जाएगा x minus two y d x by d y into x minus c, x minus c, c की वैल्यू ये है, इसको आपको माइनस करना है, तो x minus c two y, x minus two y, c नहीं, x minus two y d x by d y, और इसका करना है आपको होल स्क्वायर। जब आप इसकी ब्रैकेट खोलेंगे तो इससे ये हो जाएगा कैंसिल, और ये माइनस ये माइनस मिलकर बन गया प्लस, और इसका जब आप स्क्वायर करोगे तो ये बन जाएगा आपके पास four y square d x by d y का होल स्क्वायर, और यहाँ पर मल्टीप्लाई में है x minus two y d x by d y. अब इसको हम एक बार और मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन आप मल्टीप्लाई आपको करने की ज़रूरत नहीं, यहाँ तक आप समझ गए होंगे। अब जब हम इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो d x by d y की पावर दो इधर है और एक इधर है, यानी d x by d y की पावर आएगी थ्री। अब पावर थ्री आएगी और तो कहीं नहीं है ना, ऑर्डर इसका d x by d y है, मतलब हाईएस्ट ऑर्डर इसका वन ही है, चाहे d y by d x आ जाए चाहे d x by d y आ जाए, वो उसकी कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। एक बार आपका और तीन बार आपके पास उसकी डिग्री आ जाएगी तो इसकी डिग्री बनेगी आपकी थ्री, आंसर आ गया आपका सी। नेक्स्ट इस क्वेश्चन में देखते हैं, इसमें क्या कहता है आपसे, इस क्वेश्चन के अंदर इसने कहा कि भाई the area of the region in the first quadrant bounded by the parabola y equals to four x square. अब ये वाला पैराबोला कौन सा है आपका, y equals to four x square, मतलब जिसमें डाउनवर्ड, अपवर्ड डायरेक्शन होती है। तो आपके पास जो पैराबोला है वो ये वाला बनेगा, और लाइन क्या क्या लेनी है, x equals to zero, x equals to zero की ये लाइन ये वाली होती है, ठीक है। Y इक्वल्स टू वन इधर आ गया, y इक्वल्स टू फोर इधर आ गया, और एरिया कौन सा लेना है, इसने बोला कि फर्स्ट क्वाड्रेंट का। तो इन सबसे जो बाउंड हो रहा है फर्स्ट क्वाड्रेंट में वो ये वाला एरिया हो रहा है, और जो एरिया बाउंड हो रहा है उसकी जो लिमिट है वो यहाँ से यहाँ तक आ रही है, यानी वन से लेकर फोर तक लिमिट आ गई, वन से लेकर फोर तक। अब आप लिमिट यहाँ पर y की ले रहे हो तो यहाँ पर जो आपको फंक्शन लेना है इन टर्म ऑफ y लेना है। अब function in term of y कब आएगा, जब आप यहाँ से वैल्यू निकालोगे x की। तो y को मैं फोर को इधर लाया तो x की वैल्यू क्या आएगी आपके पास, रूट वाई अपॉन में टू। तो ये वैल्यू आपको यहाँ पर डालनी है रूट वाई अपॉन में टू।
अब यहाँ पर इसको इंटीग्रेट करोगे रूट वाई, ये जो वन बाई टू है तो बाहर ही रहेगा, रूट वाई का इंटीग्रेशन करेंगे वाई की पावर थ्री बाई टू, इधर आ जाता है टू बाई थ्री, लिमिट आ गई इसकी वन टू फोर, इससे ये हो जाएगा कैंसिल, आपके पास आया आंसर वन बाई थ्री। पहले हम फोर को पुट करते हैं इधर, फोर की पावर थ्री बाई टू, फिर माइनस, फिर वन को पुट करेंगे वन की पावर थ्री बाई टू, तो वन की पावर तो कितनी भी हो वन ही रहना है। अब फोर की पावर थ्री बाई टू को सॉल्व कर लेते हैं, इसमें क्या आएगा। अब इसमें जब आप सॉल्व करते हैं तो पहले या तो आप स्क्वायर रूट सॉल्व करो या पहले क्यूब सॉल्व करो, कैसे भी कर सकते हो। अगर मैं पहले ऊपर पावर थ्री को सॉल्व करता हूँ, मतलब फोर की पावर थ्री, फोर की पावर थ्री हो गया सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर की पावर वन बाई टू मतलब स्क्वायर रूट, और सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट होता है सेवन, और सॉरी सिक्सटी फोर का स्क्वायर रूट होता है एट, माइनस करके सेवन आएगा, तो ये हो जाएगा एट माइनस वन, सेवन आ गया, तो आंसर आ गया सेवन अपॉन में थ्री, तो ऑप्शन आ गया आपके पास ऑप्शन नंबर ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आया ये। अब यहाँ फोर्थ क्वेश्चन में कहता है आपसे कि लिमिट आपको वन से टू दे रखी है, वन अपॉन में x one plus x square d x equals to y, तो आई की वैल्यू आपको बतानी है। तो अब यहाँ पर जो फंक्शन आपको दिया हुआ है, या तो आप इसको पार्शियल फ्रैक्शन से करो, पार्शियल फ्रैक्शन से जब आप करोगे तो ए अपॉन में एक्स आ जाएगा और बी एक्स प्लस में सी अपॉन में वन प्लस एक्स स्क्वायर आएगा, क्योंकि नीचे जो फंक्शन है ये क्वाड्रेटिक फंक्शन है। एक तरीका तो वो है। दूसरा तरीका मैं बता रहा हूँ, इस तरह के क्वेश्चन में आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर पावर एक्स की पावर टू है, इधर एक्स है, तो इधर इधर अगर एक्स हो और इधर एक्स की पावर टू थ्री फोर फाइव सिक्स कुछ भी हो, बीच में प्लस हो या बीच में माइनस हो, कुछ भी हो, आपको क्या करना है, एक्स की पावर एक कम करनी है और उस कम करके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है। क्या करना है, एक्स की पावर एक कम करनी है, जो भी जितनी भी पावर यहाँ पर दे रखी होगी और न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों को मल्टीप्लाई करना है। तो अगर हम न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करेंगे तो बन जाएगा एक्स, डिनोमिनेटर में एक एक्स पहले से ही है तो यहाँ पर आ जाएगा आपके पास एक्स स्क्वायर और ब्रैकेट के अंदर तो ये था ही। अब ये काम हम करते क्यों हैं, क्योंकि यहाँ पर जो फंक्शन आता है उसका डेरिवेटिव आपके पास ऊपर बन जाता है। एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव करेंगे तो बनेगा टू एक्स, तो उसमें से एक्स तो है ही ना, टू को एडजस्ट कर लेंगे, टू तो अपना खास है कोई बात नहीं, टू को यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, टू को यहाँ डिवाइड कर देंगे, बन गया टू एक्स। जब आपके पास इन दोनों का यहाँ पर एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव ऊपर आ रहा है, तो यानी आप इसको सब्सटीट्यूशन मेथड से कर सकते हो। आपने एक्स स्क्वायर को पुट कर दिया टी, तो उससे क्या बना two x d x equals to d t. तो ये जो टू एक्स डी एक्स आ रहा है इसकी जगह ये ख़त्म, यहाँ रह गया डी टी और यहाँ पर रह गया टी और यहाँ आ गया वन प्लस टी।
अब सब्सटीट्यूशन मेथड में ये होता है कि अगर आप लिमिट अगर आप फंक्शन चेंज कर रहे हो एक्स से टी में तो आप लिमिट भी चेंज कर दो, या आप इसको पूरे को सॉल्व कर दो, लास्ट में इसको वापस एक्स में लाओ, फिर आपको एक्स की जो लिमिट है वो यही लगानी है। लेकिन यहाँ भी छोटा तरीका आपको यही पड़ेगा कि एक्स को आप टी में कन्वर्ट कर लो ना, आसानी होता है। जैसे यहाँ पर लिमिट, लोअर लिमिट क्या है वन, तो एक्स की जगह वन रखोगे तो वन का स्क्वायर वन ही रहेगा, तो लिमिट आएगी यहाँ पर वन। यहाँ पर है कि टू, टू का स्क्वायर करेंगे आएगा फोर, तो यहाँ पर आ जाएगा आपके पास फोर। अब ये हमारा क्वेश्चन है कंप्लीट, इसको सॉल्व करना है। अब जब आपके पास यहाँ पर दो टर्म आती है, ऐसे टी और वन प्लस टी, मतलब कंसेक्यूटिव टर्म आती है, कभी भी कंसेक्यूटिव टर्म आपके पास नीचे आ जाए, ऊपर कांस्टेंट होना चाहिए, जैसे ऊपर वन है, तो अगर आपके पास ये कंसेक्यूटिव टर्म आ गए तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो one by two minus one by three. जो छोटी वाली टर्म है पहले लिखना है, बड़ी वाली टर्म है उसको बाद में लिखना है। तो यहाँ से टी पहले लिखेंगे तो ये बन जाएगा आपके पास वन बाई टू तो बाहर है ही, ये बन जाएगा one by T minus one by one plus T. इसमें आपको पार्शियल फ्रैक्शन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब इसको आप इंटीग्रेट करोगे तो ये बनेगा आपका log t minus log one plus T. अब क्योंकि यहाँ पर जो आंसर है ना दो डिफरेंट टर्म्स में है, तो इसको आप इकट्ठा मत करो, इसको ऐसे कैसे रहने दो, सीधा यहीं पर ही लिमिट लगा दो। वन बाय टू तो देखो बाहर रखना ही है आपको, आपने यहाँ पर पुट करा तो ये बनेगा लॉग फोर माइनस, यहाँ पर पुट करेंगे ये आ जाएगा लॉग वन प्लस में फोर यानी फाइव, फिर माइनस का साइन, वन पुट करेंगे यहाँ पर log one minus log one plus one log two. अब जो आंसर है आप उसमें लॉग फोर कहीं पर भी नहीं है, तो आप क्या करो लॉग फोर को, लॉग फोर को आप ऐसे लिख लो one by two log two की पावर टू, लॉग फाइव को ऐसे रहने देंगे, इसकी ब्रैकेट खोलेंगे, लॉग वन की वैल्यू होती है जीरो, ये माइनस ये माइनस हो जाएगा प्लस, ये आ गया लॉग टू। अब लॉग की प्रॉपर्टी ये होती है कि जो पावर होती है वो आगे आ जाती है, तो ये बन जाएगा two log two, two log two minus log five, और एक लॉग टू आपके पास लास्ट में है ही, तो टू लॉग टू ये हो गया, एक लॉग टू ये हो गया, यानी three log two minus log five. अगर आप इसकी ब्रैकेट सॉल्व करोगे तो बन जाएगा three by two log two minus one by two log five. अब इसमें से देख लो कौन सा आपका ऑप्शन बनता है, three by two log two minus one by two log five, option बनेगा हमारा इसका सी। तो फोर्थ का जो आंसर है वो आ जाएगा सी। अब फिफ्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में फिफ्थ भी आप देखोगे तो सेम सा ही क्वेश्चन है, यहाँ थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है, यहाँ पर एक्स स्क्वायर नहीं है, इधर एक्स की पावर फाइव है इधर।
ठीक है, इधर x की पावर ये फाइव है, यहाँ पर ये गलत है, तो मतलब क्वेश्चन हमारे पास ऐसे है, integral of one upon x, x की पावर फाइव प्लस वन। अब अभी अभी जो कंसेप्ट हमने डिस्कस करा पिछले क्वेश्चन में, सेम कंसेप्ट वाला क्वेश्चन यहाँ पर आ रहा है। यहाँ x की पावर फाइव है, वहाँ x की पावर टू था, इतना फ़र्क है। तो ये आप यहाँ पर क्या करोगे, x की पावर एक कम करनी है, कम करके फिर मल्टीप्लाई करना है। तो ऊपर हमने कम करा तो x की पावर फोर आ गया, नीचे एक x ऑलरेडी है ही, तो x की पावर फाइव और x की पावर फाइव प्लस वन। अब x की पावर फाइव का जो डेरिवेटिव होता है वो होता है फाइव इंटू में x की पावर फोर। तो यहाँ पर x की पावर फोर है लेकिन फाइव नहीं है, तो फाइव तो कोई बात नहीं, फाइव तो इधर आ जाएगा। तो अब नीचे वाले का डेरिवेटिव एग्जैक्ट ऊपर बन गया, जैसे पिछले क्वेश्चन में प्रोसीड किया था सेम उसी तरीके से आप पुट करेंगे, पुट करके आपके पास ये सारा खत्म हो जाएगा, यहाँ टी बनेगा, यहाँ टी प्लस वन बनेगा। ठीक है, तो आपके पास क्वेश्चन इस तरह से बनेगा, one by five one by t into में टी प्लस वन। ये पुट वुट करने के बाद जैसे पिछले में किया था वैसे ही बिल्कुल सेम करना है, कुछ फ़र्क नहीं आएगा। अब इसको आप अलग अलग कर देंगे, one by five one by t minus one upon में टी प्लस वन, इंटीग्रेट करते हैं, ये बन जाएगा लॉग टी, ये बन जाएगा log of t plus one. अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या कर रखा है, लॉग को कंबाइन कर रखा है, तो आप लॉग को कंबाइन कर लो, इसको टी को इसके नीचे ले आओ, टी प्लस वन को, क्योंकि ये माइनस में, ये नीचे आ जाएगा, तो ये बन जाएगा one by five log t ऊपर और नीचे टी प्लस वन प्लस में सी, और टी की जगह पर आप पुट कर देंगे x की पावर फाइव, एक्स की power five plus one plus c. तो ऑप्शन देखो कौन सा आपके पास आ रहा है, option number first, one upon five log x की power five, five plus one c. तो फिफ्थ का जो ऑप्शन है वो बनेगा ए। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। सिक्स में आपको बोलता है ये, सिक्स में कहता है कि भाई the tangent to the curve y equals to seven x cube plus में three at the point where x equals to one, equation of curve is this, at x equals to one and x equals to minus one are parallel. ये कह रहा है कि जो कर्व है, इस कर्व का जो टेंजेंट है, कर्व का टेंजेंट हम कैसे निकालते हैं, डेरिवेटिव करके। तो ये कह रहा है डेरिवेटिव करके जब आप इसका टेंजेंट निकालोगे तो x equals to one और x equals to minus one पर ये पैरेलल होगा। तो हम चेक करते हैं पैरेलल है या नहीं है, तो उसके लिए पहले डेरिवेटिव निकालो। तो इसका डेरिवेटिव हमने कर दिया, ये आ गया d y by d x equals to three seven जा ट्वेंटी वन एक्स स्क्वायर और प्लस थ्री का तो जीरो हो जाएगा। अब हम x इक्वल्स टू वन पर अगर निकालें, इसमें अगर हम वन पुट करें तो ये बन जाएगा ट्वेंटी वन इंटू में वन का स्क्वायर मतलब ट्वेंटी वन। अगर हम माइनस वन पुट करें तो भी आ रहा है ट्वेंटी वन। तो दोनों केस में स्लोप आ रहा है बराबर। अब दोनों केस में स्लोप बराबर आता है तो जब भी दो लाइनों का स्लोप बराबर होता है तो वो लाइनें क्या होती हैं, पैरेलल ही तो होती हैं। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि ये पैरेलल है, मतलब ये वाली जो स्टेटमेंट है, ये असर्शन जो है ये करेक्ट है।
अब रीजन में क्या कहता है कि the slope of the tangent at the point where x equals to one and x equals to minus one are equal. तो रीजन में ये दे रहा है कि भाई x इक्वल्स टू वन और x equals to minus one पर आपने जो स्लोप निकाला है वो इक्वल है, तो वो भी ठीक है, हमने निकाला है, दोनों में इक्वल आ रहा है, तो रीजन इसका सही दे रहा है क्योंकि इक्वल आ रहा है तभी वो पैरेलल है, तो यानी रीजन भी आपको सही दिया हुआ है। तो इसमें ऑप्शन बनेगा both A and R are true and R is the correct explanation of A, तो इसका ऑप्शन बनेगा आपके पास ए। क्वेश्चन नंबर सेवन में कहता है the number of all possible matrices of order two by two with each entry one two और थ्री। ठीक है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि अब आपके पास एक मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर टू बाई टू है। टू बाई टू का मतलब क्या हो गया भाई कि टू बाई टू का मतलब उसके अंदर चार एलिमेंट आएंगे। ठीक है, चार एलिमेंट आएंगे, एक दो तीन चार। अब ये कह रहा है कि इनके अंदर आपको आपके पास फिल करने के लिए तीन एंट्री है, आप वन रख सकते हो, टू रख सकते हो या थ्री रख सकते हो। यानी जब पहला ऑप्शन मैं फिल करूंगा तो यहाँ पर तीन पॉसिबिलिटी है, यहाँ भी तीन पॉसिबिलिटी है, यहाँ भी तीन, यहाँ भी तीन। ये मैं तीन मैट्रिक्स नहीं बना रहा हूँ, ये पॉसिबिलिटीज़ बता रहा हूँ। और जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ होती है उन सबको हम कर देते हैं मल्टीप्लाई। तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री ज़ा एटी वन। तो एटी वन मैट्रिसेज आप बना सकते हो इससे, जिसमें एंट्री में या तो वन होगा या टू होगा या थ्री होगा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, ये सेवन ही था ना अभी यहाँ। क्वेश्चन नंबर एट में आपसे पूछ रहा है कि x equals to minus one point one seven then integral part of x। x का इंटीग्रल पार्ट क्या है? तो आपको जो भी नंबर यहाँ पर दिया होता है उस नंबर से पहले जो इंटीजर्स आता है नंबर लाइन पर वो उसका इंटीग्रल पार्ट होता है। तो जैसे आप नंबर लाइन बनाओगे तो यहाँ पर माइनस टू है, इधर माइनस वन है, तो इन दोनों के बीच में यहाँ पर माइनस वन पॉइंट सेवन आ रहा है, वन सेवन आ रहा है। तो जो इंटीग्रल पार्ट होगा इसका ये बन जाएगा टू। ठीक है, ये नहीं देखना कि इसके क्लोज है किसके क्लोज है, उससे पहले जो इंटीजर आ रहा है नंबर लाइन पर वो इसका आंसर होगा, तो आंसर बनेगा इसका minus two. If A is an invertible matrix of order four, A is invertible matrix है, ऑर्डर फोर है, डिटर्मिनेंट दिया हुआ है, then the value of adjoint of A. करने की जरूरत नहीं है, बहुत वर्बली आप निकाल दोगे और आपने सारे videos मेरे देखे हुए हैं अच्छे तरीके से, कंसेप्ट आपका क्लियर है, तो इसको आपको सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, वर्बली आप निकालोगे, वर्बली बता रहा हूँ। ठीक है, आपने करना क्या था, एडजॉइंट ऑफ ए का फार्मूला क्या था, एडजॉइंट ऑफ ए का अगर डिटर्मिनेंट हम निकालते हैं तो ये आता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन। अब क्या सॉल्व करने की कोई ज़रूरत है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए क्या है, थ्री, यहाँ पर आप थ्री रखेंगे, मेरे को तो दिखाना पड़ेगा सॉल्व करके, हाँ लेकिन आप वर्बली कर सकते हो। पावर क्या है, एन माइनस वन, एन का मतलब होता है ऑर्डर, ऑर्डर कितना है फोर, तो फोर में से वन माइनस करेंगे आ जाएगा थ्री, थ्री की पावर थ्री मतलब ट्वेंटी सेवन, तो आंसर आ जाएगा इसका डी। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का जो आंसर है वो आया हमारे पास डी। टेंथ पे चलते हैं।
टेंथ में आपको कहता है कि ये ये आपको एक डिटर्मिनेंट दिया हुआ है, कह रहा है कि इसका इन्वर्स एग्जिस्ट करता है। अब इन्वर्स एग्जिस्ट करने का मतलब क्या होता है कि अगर हम उसका डिटर्मिनेंट निकालें तो वो नॉट इक्वल्स टू ज़ीरो होना चाहिए। तो इसका अगर हम डिटर्मिनेंट निकालें, डिटर्मिनेंट हम कहाँ से निकालें इसका, या तो रो टू से निकालो या कॉलम टू से निकालो, क्योंकि एक जीरो हमें मिल रही है, एक हमें जो स्टेप होता है वो हमारा बचेगा। तो अगर मैं टू इस रो टू से निकालता हूँ तो जब आप ये वाला एलिमेंट लोगे या ये वाला एलिमेंट लोगे तो इनका आगे जगह साइन जो होता है वो चेंज करके लिखते हैं। तो यहाँ पर टू की जगह हम लिखेंगे माइनस टू और सॉल्व करेंगे। माइनस टू ये वाली रो छोड़ेंगे, ये वाला कॉलम छोड़ेंगे तो बचेगा आपके पास टू लैम्डा और टू लैम्डा, फिर बीच में माइनस, और यहाँ पर आ रहा है माइनस थ्री, तो ऑलरेडी माइनस एक यहाँ पर है तो आप कर दो सीधा प्लस थ्री। उसके बाद फाइव लेंगे तो इसके आगे भी माइनस का साइन लगाएंगे। अब इस रो को छोड़ देंगे और इस कॉलम को छोड़ देंगे, तो यहाँ से बना टू इंटू वन, ये आ गया आपके पास टू, और यहाँ से आ गया माइनस थ्री लैम्डा। इसकी value not equals to zero होनी चाहिए। तो यहाँ से सॉल्व करोगे आ जाएगा minus four lambda minus six minus ten plus five three जा फिफ्टीन। तो फिफ्टीन में से फोर माइनस करेंगे इलेवन लैम्डा आ गया, माइनस सिक्सटीन को उधर ले जाएंगे आप, प्लस सिक्सटीन बनेगा, तो लैम्डा की वैल्यू आ जाएगा not equals to sixteen upon में इलेवन, मतलब सिक्सटीन अपॉन इलेवन के अलावा कुछ भी हो कोई दिक्कत नहीं है, तो ऑप्शन बनेगा इसमें डी। इलेवंथ क्वेश्चन में कहता है the interval in which the function is given by f x is this and the function is increasing at which interval, ये आपसे पूछ रहा है। तो फंक्शन इंक्रीजिंग हो या डिक्रीजिंग हो ये निकालने के लिए करना क्या है, सबसे पहला काम क्या करना है आपको कि आपको इसका डेरिवेटिव करना है। तो डेरिवेटिव आप करो, एफ डैश एक्स निकाला हमने, तो ये आ गया आपके पास थ्री एक्स स्क्वायर, और वन अपॉन एक्स क्यूब का डेरिवेटिव करेंगे तो आएगा माइनस थ्री अपॉन में एक्स की पावर फोर। इसका हमने ले लिया एलसीएम, तो यहाँ पर आ गया थ्री एक्स की पावर सिक्स माइनस में थ्री, थ्री निकाल दो आप कॉमन, थ्री कॉमन निकालोगे तो आएगा एक्स की पावर सिक्स माइनस वन अपॉन में एक्स की पावर फोर, और इस एक्स की पावर सिक्स माइनस वन के आप फैक्टर करोगे तो एक फैक्टर आ जाएगा एक्स क्यूब माइनस वन, दूसरा फैक्टर आ जाएगा एक्स क्यूब प्लस वन। और ज़्यादा इसको स्प्लिट करने की ज़रूरत नहीं है। अब क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो एफ एफ डैश एक्स आता है उसको हम जीरो पुट करते हैं। जब आप इसको जीरो पुट करोगे, इस पूरे को जीरो पुट करोगे तो एक्स क्यूब माइनस वन को आपने जीरो पुट किया तो यहाँ से आपके पास एक्स क्यूब की वैल्यू वन आ गई, यानी एक्स की वैल्यू आ जाएगी वन। और जब एक्स क्यूब प्लस वन को आपने माइनस जीरो पुट किया तो यहाँ से जो वैल्यू आई वो आएगी x cube equals to minus one, तो एक्स की वैल्यू आ गई माइनस वन। तो आपके पास नंबर लाइन पर अगर हम देखें तो माइनस इन्फिनिटी से लेकर माइनस वन प्लस वन और प्लस इन्फिनिटी, ये आपके पास इंटरवल आ गया। अब फंक्शन ये सिर्फ यहाँ पर इंक्रीजिंग पूछ रहा है, ठीक है, सिर्फ इंक्रीजिंग पूछ रहा है। तो अब आप इसमें यहाँ पर देखो कौन से इंटरवल पर साइन प्लस आना चाहिए, कौन से इंटरवल पर माइनस आना चाहिए। तो जब आप यहाँ पर देखोगे जो पहला वाला इंटरवल, जो पहले वाला इंटरवल है और जो दूसरे वाला इंटरवल है, इन दोनों में इसका तो देखो कोई रोल ही नहीं है। X की पावर फोर है, पावर यहाँ पर इवन है, तो यहाँ तो जो भी साइन आएगा पॉजिटिव ही आना है, इसका तो कोई रोल ही नहीं है। तो इन दोनों में आप वेवी कर्व मेथड लगाओ। X का कोफिशिएंट देखो दोनों में वन है और पावर यहाँ पर ऑड है, तो जब पावर ऑड होती है, कोफिशिएंट वन है, तो आपको यहाँ पर कोफिशिएंट यहाँ पर पॉजिटिव है, यहाँ पर भी पॉजिटिव, यहाँ भी पॉजिटिव, तो सबसे जो राइट वाला इंटरवल होता है उसमें पॉजिटिव से ही स्टार्ट करते हैं। और अगर पावर ऑड होती है एक्स की तो ऑल्टरनेटली साइन हम चेंज करते चलते हैं, plus minus plus. Wavy curve method में मैंने बताया था, अगर आपको ध्यान हो एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव वाला कंसेप्ट ध्यान से देखना, बहुत शॉर्टकट है और बहुत आराम से आप समझ जाओगे, ठीक है। और बहुत से क्वेश्चन आप इसके कर सकते हो। अब यहाँ पर आप देख लो कि इंक्रीजिंग कहाँ इंक्रीजिंग, माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन है और वन से इन्फिनिटी है, तो माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन और वन से इन्फिनिटी, ऑप्शन आएगा आपके पास सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो ट्वेल्थ क्वेश्चन में, ट्वेल्थ क्वेश्चन में आपको कहता है एक कॉइन is toss five times, पांच बार आपने कॉइन को टॉस किया है और probability of getting at least three head, कम से कम तीन हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो जब आप कॉइन को आपने टॉस किया पांच बार तो एन तो हो गया पाँच। जब भी कॉइन का क्वेश्चन आएगा और अनबायस्ड कॉइन है, मतलब सिंपल आपने कॉइन लिखा हुआ है, एक तो होता है बायस्ड कॉइन, उसमें आपको बता देगा कि हेड इतनी बार आएगा और टेल इतनी बार आएगा। लेकिन अगर कॉइन बायस्ड अनबायस्ड है तो पी और क्यू दोनों की वैल्यू वन बाय टू ही आएगी, दोनों की वैल्यू सेम आएगी। अभी कह रहा है कि भाई कम से कम तीन हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो कम से कम तीन हेड आने का मतलब है कि हेड तीन भी आ सकते हैं, हेड चार भी आ सकते हैं, हेड पाँच भी आ सकते हैं। अब फ्लो फ्लो में छः पे मत चले जाना क्योंकि टॉस तो पाँच ही बार हो रहा है, तो पाँच ही हेड आ सकते हैं ना मैक्सिमम, तो ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। अब अगर तीन हेड आते हैं, टोटल आपने पांच बार टॉस किया तो ये बन गया फाइव सी थ्री। आपको मैंने बताया हुआ है कि अगर P और Q दोनों की पावर, दोनों की वैल्यू अगर सेम आ रही है तो उठाकर आपको P की पावर Q की पावर लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको सीधा उठाकर पावर लिख दो कितनी, जितनी बार आपने टॉस किया है। और ऐसे यहाँ पर आ जाएगा फाइव सी टू, टू नहीं सॉरी फोर आएगा, वन बाई टू की पावर यहाँ भी फाइव आएगी और इधर आ जाएगा five C five, one by two की पावर यहाँ भी फाइव कॉमन आ जाएगी। अब वन बाई टू की पावर फाइव इन तीनों के अंदर है तो इसको आप कॉमन निकाल दो। कॉमन निकालने के बाद फाइव सी थ्री बचेगा, फाइव सी थ्री को अगर आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा टेन, फाइव सी फोर को सॉल्व करेंगे फाइव आएगा और फाइव सी फाइव को करेंगे तो वन आएगा। तो ten plus five fifteen plus one sixteen हो गया और टू की पावर फाइव होता है थर्टी टू, तो आंसर आ जाएगा वन अपॉन में टू। तो ऑप्शन जो बनेगा इसमें, ऑप्शन बन जाएगा इसमें डी, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कहता है a random variable X has the following probability distribution. ये आपको रैंडम वेरिएबल दिया हुआ है, ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहे होंगे आपको। तो ये हमारे पास एक रैंडम probability डिस्ट्रीब्यूशन आपको दिया हुआ है। इसमें आपसे पूछ रहा है मीन। मीन निकालने के लिए आपको x को p से मल्टीप्लाई करना है। अब मल्टीप्लाई तो हम कर देंगे, लेकिन अब ये k जो है ना, ये थोड़ा सा काम बिगाड़ रहा है। पहले इस k की वैल्यू निकालो। अब k की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं? probability का कंसेप्ट था, उसमें हमने पढ़ा है कि भाई probability जितनी भी आती है इसका सम वन के बराबर होता है। तो probability आ कितनी आएगी, कितनी, के टू के थ्री के, थ्री के प्लस में वन, फोर के हो गया, और zero point one, zero point two, zero point three मतलब जीरो पॉइंट सिक्स, ये उधर जाके माइनस हो जाएगा और के की वैल्यू आ जाएगी जीरो पॉइंट वन। अब के की वैल्यू जो जीरो पॉइंट वन आपने निकाली, इसकी हेल्प से जब हम इसका मीन निकालेंगे तो मीन का कंसेप्ट क्या कहता है कि भाई x को उसकी probability से मल्टीप्लाई करो। तो माइनस टू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस जीरो पॉइंट वन आ जाएगा, जीरो पॉइंट टू। माइनस वन को इससे करेंगे तो माइनस के आएगा, जीरो को इससे करोगे जीरो आएगा, फिर वन को टू कैसे करेंगे, टू को जीरो पॉइंट थ्री से करते हैं और थ्री के। अब यहाँ से देखो जीरो पॉइंट सिक्स ये हो गया और जीरो पॉइंट टू माइनस करेंगे तो जीरो पॉइंट फोर आ गया। के वाली टर्म तीन दो पाँच हो रही है, पाँच में से एक है चार, ये आ जाएगा फोर के। के की वैल्यू जीरो पॉइंट वन है, या सीधा फोर के की वैल्यू पुट करो जीरो पॉइंट फोर, तो zero point four, zero point four answer आ गया जीरो पॉइंट एट। तो ऑप्शन बन गया आपका इसमें ऑप्शन नंबर बी। तो थर्टीन का ऑप्शन आ गया बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है the solution of linear programming problem maximise. इसको आपको मैक्सिमाइज करना है, यानी मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करनी है। सब कांस्टेंट आपको ये दे रखे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक तरीका तो है कि आप ग्राफ बना के प्रॉपर तरीके से करो, पर क्यों ग्राफ बनाए भाई, क्यों अपना टाइम वेस्ट करें, ठीक है। हमें तो एमसीक्यूज़ करने हैं, ग्राफ बना के दिखाना ज़रूरी नहीं है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से जो आपको एक एक करके ऑप्शन चेक करते हैं। पहले ऑप्शन हमने ए चेक किया। ए चेक करने पर क्या है, कह रहा है कि एक्स वन की वैल्यू टू है और एक्स टू की वैल्यू सिक्स है। अगर मैं इन दोनों वैल्यूज़ को मैं यहाँ पर डालूँ, जेड में भी डालूँ और साथ में यहाँ पर भी चेक कर लूँ किसी एक इक्वेशन से कि यहाँ भी सेटिस्फाई कर रहा है नहीं कर रहा है। तो अगर मैं यहाँ देखो एक्स वन की वैल्यू कितनी है टू, टू को मैं यहाँ डालता हूँ तो आ गया टू थ्री ज़ा सिक्स, और सिक्स को मैं यहाँ डालूँ सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तो ये आ जाएगा थर्टी सिक्स। तो जेड आपको थर्टी सिक्स दिया हुआ है, मतलब जेड को तो ये वैल्यू वैल्यू सेटिस्फाई कर रही है। क्या इक्वेशंस को भी कर रही है? एक्स वन की वैल्यू है टू, टू को मैं यहाँ डालूँ तो आएगा टू थ्री ज़ा सिक्स, और यहाँ पर डालूँ एक्स टू को सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, और यहाँ पर क्या है, लेस देन इक्वल्स टू एटीन। तो ट्वेल्व प्लस सिक्स एटीन, तो एटीन एटीन के बराबर तो आ रहा है, या तो छोटा आना चाहिए या बराबर आना चाहिए। मतलब ये वाली जो इक्वेशन, ये वाले जो पॉइंट्स हैं ये दोनों को सेटिस्फाई कर रहे हैं। आगे भी आप चेक करोगे तो सबको सेटिस्फाई कर रहे हैं, मतलब z की वैल्यू 36 हो सकती है। अब ये वाला मेरे को चेक करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों ज़रूरत नहीं है? क्योंकि 36 पर तो सेटिस्फाई कर रहा है ना ये। अगर मान लो ये वाला सेटिस्फाई कर भी जाए तो भी फ़ायदा क्या है, 36 मैक्सिमम वैल्यू रहेगी। ये वाला भी मेरे को चेक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि 36 तो इससे भी बड़ा है, तो मैक्सिमम वैल्यू तो फिर भी 36 रहेगी। यानी सिर्फ हमें ये चेक करना है कि क्या ये 42 आ सकती है वैल्यू। तो इसको भी आपको दोनों इक्वेशन से चेक करना है। अगर मैं यहाँ पर रखूँ, यहाँ क्या है फोर, फोर को मैं इससे करूँ फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, सिक्स को मैं इससे करूँ सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तो फोर्टी टू के बराबर आ रहा है। ठीक है, जेड तो ठीक आ रहा है। क्या इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है? यहाँ पर रखते हैं फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस यहाँ पर रखते हैं सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो ये बना ट्वेंटी फोर, और राइट हैंड साइड में क्या है, लेस देन इक्वल्स टू एटीन। तो ये वाला जो सिस्टम है ना ये गलत हो गया, क्योंकि ट्वेंटी फोर एटीन से ना तो छोटा हो सकता है ना इसके बराबर हो सकता है, मतलब ये वाली इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं कर रही है, तो हमारा ऑप्शन बनेगा इसमें ए। ठीक है, अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर। फिफ्टीन क्वेश्चन में आपसे पूछता है, आपसे कहता है कि भाई मिनिमम वैल्यू आपको बतानी है, फंक्शन आपको ये दे रखा है, इसकी मिनिमम वैल्यू बताओ। तो मिनिमम या मैक्सिमम जो भी वैल्यू निकालनी है तो उसके लिए पहले आपको एफ डैश एक्स निकालना है। जब हम ऐसे लिखते हैं तो ये नीचे जो ई होता है, आप इसको मेंशन करो या मत करो कुछ फ़र्क पड़ेगा नहीं। जो भी हम यहाँ पर कैलकुलस के अंदर लॉग यूज़ करते हैं, सारा नेचुरल लॉगरिथम होता है, तो उसमें आपको ई लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब एफ डैश एक्स आपने निकाला तो एक्स का डेरिवेटिव आ गया one, log x as it is रहेगा, एक्स एज इट इज़ रहेगा, लॉग एक्स का हो जाएगा वन बाई एक्स, ये हो गया कैंसिल। तो एफ डैश एक्स आया लॉग एक्स प्लस में वन। अब इसको आप पुट करेंगे जीरो के बराबर क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए। आप वन को उधर लेके जाओगे तो आ जाएगा माइनस वन। अब यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालने हैं तो लॉग को उधर ट्रांसफर करना पड़ेगा, लॉग की वैल्यू आ जाएगी ई की पावर माइनस वन, ये आप कह सकते हो वन अपॉन ई। ये एक्स की वैल्यू आ गई। अब इस पर हम नॉर्मली हम जब क्वेश्चन करते हैं तो चेक करते हैं कि भाई मिनिमम आएगा या मैक्सिमम आएगा, लेकिन पॉइंट तो यहाँ एक ही है, तो जो भी आना है इसी पर आना है। और ऐसा कहीं ऑप्शन में है नहीं कि भाई एग्जिस्ट नहीं करता, ऐसा कहीं है नहीं, तो चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है, मैक्सिमम वैल्यू इसी पर आनी है। अब इस पर आनी है तो मैक्सिमम वैल्यू निकालो। अब वो निकालने के लिए आपको यहाँ पर पुट करनी है एक्स की वैल्यू। ठीक है, एक्स की वैल्यू क्या है, वन अपॉन में ई, तो मैक्सिमम वैल्यू क्या बनी, एक्स की जगह तो आ गया वन अपॉन ई और ये आ गया log log one upon e. जो लॉग वन अपॉन ई होता है, आप उसको आप उसको माइनस माइनस लॉग ई लिख सकते हो, ठीक है। अगर कोई भी हमारे पास ऐसे आता है लॉग ए अपॉन में बी, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ माइनस लॉग बी अपॉन में ए। तो वो हमने किया यहाँ पर वन अपॉन ई को हमने ई अपॉन वन कर दिया, माइनस का साइन लगा दिया, क्योंकि ऑप्शन में आपके पास यहाँ पर देखो लॉग ई हमें वैल्यू निकालनी थी एक्स की वैल्यू वन बाय ई और लॉग ई की है, ठीक है। और यहाँ पर आ गया आपके पास लॉग ई, लॉग ई की वैल्यू होती है वन, तो आंसर आ गया माइनस वन बाय ई, यानी ऑप्शन बन गया आपका सी। तो ये तो हो गया आपके सेक्शन वन के फिफ्टीन क्वेश्चन, ठीक है। इन फिफ्टीन क्वेश्चन को आपने समझा कि भाई किस तरीके से आपको करने हैं। उसके बाद जो बाकी के क्वेश्चन है फिर हम वो आगे देखते हैं कि उन क्वेश्चंस को आपको कैसे करना है। तो बच्चों सेक्शन बी टू हम देखते हैं जो हमें करना है। Section B two, B one core maths वालों के लिए होगा, बी टू आप लोगों के लिए होगा applied maths वालों के लिए। तो यहाँ पर जो सबसे पहला क्वेश्चन हमें दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर जिसको आप कह सकते हो फिफ्टी वन, ठीक है, आपके लिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन बनेगा, वैसे फिफ्टी वन क्वेश्चन है। अब यहाँ पर कहता है कि twenty six x is congruent to five mod seventy eight has, ये पूछ रहा है कि भाई कितने सॉल्यूशन इसके हो सकते हैं। तो जब हम सॉल्यूशन फाइंड करते हैं, तो हम जब सॉल्यूशन फाइंड करते हैं, थोड़ा सा और ऊपर लेने से हम, तो जब आप सॉल्यूशन फाइंड करेंगे तो आपको करना क्या होता है, आपको ये वाला टर्म और ये वाली, ठीक है, जिसका मॉड निकाल रहे हो, ट्वेंटी सिक्स और सेवेंटी एट, इन दोनों का आपको एच सी एफ निकालना है। H C F of twenty six और सेवेंटी एट। अब ट्वेंटी सिक्स से सेवेंटी एट को अगर डिवाइड करें तो पूरा पूरा ये थ्री पे डिवाइड हो जाएगा, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस वन सेवन, मतलब इसका एच सी एफ आ जाएगा थर्टीन। अब जो भी एच सी एफ आता है उस एच सी एफ से आप चेक करके देखो क्या ये जो नंबर यहाँ पर दिया हुआ है फाइव जो नंबर है, इससे क्या आप इसको डिवाइड कर सकते हो। अगर आप डिवाइड नहीं कर सकते हो तो आंसर आ गया आपका नो सॉल्यूशन। अगर आप डिवाइड कर सकते हो तो उतने ही सॉल्यूशन आएंगे, ठीक है, जितना आप, तो अगर थर्टीन है, मान लो यहाँ पर कुछ ऐसा नंबर होता कि आप इसको पूरा डिवाइड कर लेते तो उसके थर्टीन सॉल्यूशन हो जाते, तो आपके पास ऑप्शन ये बन जाता। और अगर एच सी एफ अगर वन आएगा तो वन सॉल्यूशन होता है। तो ये नंबर ऑफ सॉल्यूशन निकालने का जो कंसेप्ट है वो एम एल वाली बुक में नहीं था, तो आप इस क्वेश्चन से मैंने आपको समझा दिया कि किस तरह से आप नंबर ऑफ सॉल्यूशंस फाइंड कर सकते हैं। अब उसके बाद नेक्स्ट फिफ्टी टू जो क्वेश्चन है इसमें कहता है पॉइंट ए बी जो है ये इस लाइन के ऊपर लाई करता है, तो इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका ठीक है। अब इस लाइन के ऊपर लाई करता है तो भाई एक्स की वैल्यू क्या बनेगी, यहाँ पर ए हो जाएगा और यहाँ बी है तो यहाँ पर बी बन जाएगा, तो थ्री ए प्लस में two b equals to one, three a plus में two b equals to one, तो ऑप्शन नंबर आपका बन गया इसमें ए। उसके बाद नेक्स्ट फिफ्टी थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं।
यहाँ पर ये मैट्रिक्स आपको दी है कि किस तरह की मैट्रिक्स है, ये आपसे पूछ रहा है। अब यहाँ पर दो मैट्रिक्स है, सबसे तो पहले आपको नज़र जा रही होगी, देखो यहाँ पर ये तीनों एलिमेंट क्या है, जीरो जीरो जीरो। जब भी ये तीनों एलिमेंट जीरो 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 हो तो इसका मतलब ये स्क्यू सिमेट्रिक बन सकता है, लेकिन खाली जीरो जीरो देखते ही आंसर मत ठोक देना स्क्यू सिमेट्रिक है, बाकी एलिमेंट भी चेक कर लेना। बाकी एलिमेंट में क्या होता है कि अगर ये वाला एलिमेंट थ्री है तो यहाँ माइनस थ्री होगा, ये यहाँ टू है तो यहाँ माइनस टू होगा, ये माइनस फाइव है तो ये प्लस फाइव होगा। मतलब इन एलिमेंट्स के साइन चेंज होते हैं। अगर आप इनका ट्रांसपोज करके देखोगे तो ए का ट्रांसपोज माइनस ए के बराबर आ जाएगा। तो आपको ट्रांसपोज करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो दोनों एलिमेंट है इन दोनों के साइन चेंज होने चाहिए, इन दोनों के साइन चेंज होने चाहिए, इन दोनों के साइन चेंज होने चाहिए, तो आपकी जो मैट्रिक्स है स्क्यू सिमेट्रिक बन जाएगी, क्योंकि डायगोनल भी सारे के सारे जीरो हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में फिफ्टी फोर्थ में कहता है आपसे, यहाँ पर आपको एक असर्शन दिया हुआ है। असर्शन में क्या कहता है कि if A equals to this and C equals to this then two A plus में सी इक्वल्स टू दिस। तो पहले चेक करो कि टू ए प्लस में सी करके ये आ रहा है नहीं आ रहा है। तो अगर हम टू ए करेंगे, टू ए मतलब इसका डबल करेंगे तो ये बनेगा आपके पास फोर, सिक्स, टू और एट। और इसके अंदर अगर हम सी को प्लस करें, ये तो टू ए आ गया, सी को प्लस करेंगे देखो फोर प्लस में थ्री सेवन आ रहा है, ठीक है, सिक्स माइनस वन फाइव आ गया, ये भी ठीक है, जीरो प्लस टू टू आ गया, वन प्लस एट नाइन आ गया। मतलब ये स्टेटमेंट तो ठीक है, एसर्शन आज जो आपको वो ठीक दिया हुआ है। अब हम यहाँ पर रीजन पे देखते हैं। रीजन में कह रहा है if the matrices A and B are of the same order से पी एंड क्यू, अगर दो मैट्रिक्स आपके पास हैं और उनका ऑर्डर सेम है then A plus B equals to B plus A. तो ए प्लस बी और बी प्लस ए होता है। तो स्टेटमेंट तो देखो ठीक है, आप ए प्लस बी निकालोगे बी प्लस ए निकालोगे, वो स्टेटमेंट तो ठीक है, लेकिन इससे कोई उसका कनेक्शन नहीं है। हमने जो ये चीज़ निकाली है, ये चीज़ निकालने के लिए हमने उसका यूज़ ही नहीं करा है। तो इसका मतलब A and R both are true but R is not the correct explanation of A. तो ऑप्शन बनेगा इसमें बी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके पास एसर्शन और रीजन का ही है। तो क्वेश्चन नंबर 55, इसमें कहता है कि for the two matrices A and B the product A B is defined if, if number of element, number of column in A is equal to the number of row in B. दो आपके पास मैट्रिक्स हैं, दो मैट्रिक्स में मल्टीप्लिकेशन हम तभी कर सकते हैं जब पहले वाली मैट्रिक्स के नंबर ऑफ कॉलम, मान लो मैं इसको ले लेता हूँ पी क्यू और दूसरे वाली के रो इसको ले लेता हूँ मैं एन, पहले वाली के कॉलम दूसरे वाली के क्यू, जब ये दोनों बराबर होते हैं तभी आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो यही वो चीज़ कह रहा है, for the two matrices A and B the product A B is defined if number of element, number of column, number of column in A, number of column in A कितना है वो हमारे पास क्यू, ठीक है, वो हमारे पास क्यू है, is equal to the number of row in B, number of row in B, यानी ये स्टेटमेंट ठीक है। अब ये स्टेटमेंट ठीक है तो आगे क्या कहता है, अच्छा मैंने तो पहले रीज़न ही पढ़ लिया, कोई बात नहीं, रीज़न ठीक है हमारा, ठीक है। एसर्शन देखते हैं वो क्या है। एसर्शन में कह रहा है कि if A and B are square matrix of the same order then A B and B A both are defined. अगर ए बी दोनों स्क्वायर मैट्रिक्स हैं, स्क्वायर मैट्रिक्स हैं, टू बाई टू हो चाहे थ्री बाई थ्री हो, अगर आपके पास एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, इसका ऑर्डर है पी बाई पी, ठीक है, और जो दूसरी मैट्रिसेस है square matrix of same order, दूसरी मैट्रिसेस भी आपके पास पी बाई पी है। तो इसमें कह रहा है कि ए बी और B A both are defined, यानी दोनों पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो ए बी और यहाँ पर अगर हम यहाँ पर देखें भाई इन दोनों का ऑर्डर सेम है, यहाँ कॉलम और यहाँ रो रो सेम है, तो इसका मतलब ए बी मल्टीप्लाई हो सकता है। अगर आप इसको उल्टा भी कर दोगे तो भी क्या फ़र्क पड़ना है, तो भी पी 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 रहेगा, तो सब कुछ सेम है, तो मल्टीप्लिकेशन दोनों तरीके से पॉसिबल हो सकता है, ए बी और बी ए दोनों से पॉसिबल हो सकता है। तो यहाँ पर भी हम ये ऑर्डर वाला कंसेप्ट ही तो यूज़ कर रहे हैं, मतलब एसर्शन भी ठीक है और जो एक्सप्लेनेशन है वो भी ठीक है। मतलब यहाँ पर आ गया both A and R are true and R is the correct explanation of A. तो 55 का जो ऑप्शन है वो बन गया आपके पास ए। 56 को देखते हैं, उसमें क्या है। 56 में कहता है if y equals to, if y equals to ये I N जो लिखा हुआ है ये लॉग होता है, ठीक है, y equals to log x upon में x, इसने यहाँ पर लिख भी रखा है I N x is the logarithm with base e. Base e आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, उसकी टेंशन मत लेना। अब आपको इसका सेकंड डेरिवेटिव फाइंड करना है, तो पहले फर्स्ट डेरिवेटिव फाइंड करो। लॉग एक्स का क्वोशेंट रूल लगेगा, लॉग एक्स का derivative one by x, denominator same, minus अब लॉग एक्स सेम और एक्स का derivative one divided by x square, ये हो जाएगा कैंसिल, ये बना one minus log x upon में एक्स स्क्वायर। अब फिर दोबारा डेरिवेटिव करना है, वाई टू इधर लिख लेते हैं। अब इसका आप डेरिवेटिव करोगे तो वन तो का जीरो हो गया, माइनस लॉग इसका करेंगे minus one by x into x square, फिर माइनस साइन, अब one minus log x same और एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव करेंगे two x divided by x raise to power four, नीचे वाले का स्क्वायर करेंगे तो टू की पावर टू मतलब फोर, इस एक्स से तो यहाँ से अब माइनस एक्स हम कॉमन ले लेते हैं, तो माइनस एक्स कॉमन लेंगे तो इधर से आ जाएगा आपके पास प्लस वन, ये माइनस कॉमन आ गया तो यहाँ से बचेगा टू, टू से इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, two minus two log x divided by x raise to power four, इससे हम इसको कैंसिल करेंगे तो minus three minus two log x नीचे एक्स की पावर थ्री, ब्रैकेट खोल दोगे तो बनेगा माइनस थ्री प्लस में टू लॉग एक्स। अब ये देखो ऑप्शन में कहाँ पर आपके पास है, माइनस थ्री प्लस में two log x, minus three ये आ गया प्लस में टू लॉग एक्स अपॉन में एक्स क्यूब, यानी ऑप्शन नंबर बनेगा हमारा इसमें ए। तो 56 का जो ऑप्शन है वो बनेगा ए। फिफ्टी सेवन्थ क्वेश्चन में क्या कहता है, यहाँ पर कहता है the cost function of a firm is given by, cost function आपको दे रखा है, then the output at which the marginal cost is minimum. Marginal cost पूछ रहा है आपसे कि वो मिनिमम कहाँ पर होगी। तो आपको पहले मार्जिनल कॉस्ट फंक्शन बनाना पड़ेगा। मार्जिनल कॉस्ट फंक्शन क्या होता है, कॉस्ट फंक्शन का डेरिवेटिव। तो मार्जिनल कॉस्ट बनाने के लिए आपको डेरिवेटिव करना है कॉस्ट फंक्शन का। तो मार्जिनल कॉस्ट क्या बना, थ्री हंड्रेड एक्स का डेरिवेटिव करोगे three hundred minus twenty x plus में three x square by three, ये हो गया कैंसिल। अब ये आपके पास मार्जिनल कॉस्ट फंक्शन है, मतलब अब ये हमारा क्वेश्चन है, इसको हमें बताना है कि ये मिनिमम कहाँ पर होगा। तो इसके लिए आप इसका डेरिवेटिव करोगे, ठीक है, मैं इसको डेरिवेटिव को ऐसे शो कर देता हूँ। तो इसका तो ज़ीरो हो गया, ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी, ये एक्स स्क्वायर है, इसका आ जाएगा टू एक्स। तो यहाँ से इसको ज़ीरो के बराबर पुट करके वैल्यू निकालेंगे हम, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी टेन। अब एक ए की वैल्यू एक्स की आ रही है और ऑप्शन में कहीं ऐसा कुछ नहीं है कि भाई एग्जिस्ट नहीं करता, तो इसका मतलब जो भी मिनिमम वैल्यू निकलेगी वो उसी पर निकलेगी। बस हमें यहाँ पर पूछा है कि किस पॉइंट पर मिनिमम निकलेगी, आपको मिनिमम वैल्यू नहीं पूछी है। तो x की वैल्यू टेन यूनिट, यानी ये हमारा आंसर आ जाएगा। आपको निकालने की ज़रूरत नहीं है, अगर मिनिमम वैल्यू पूछेगा तो आपको इस वैल्यू को जो ये मार्जिनल कॉस्ट फंक्शन है यहाँ पर पुट कर देना है। तो इस तरह ध्यान रखना है कि आपको निकालना क्या है, ये नहीं कि क्वेश्चन देखा और पूरा का पूरा क्वेश्चन आपको आता है तो सॉल्व करने लग गए, ऐसा नहीं करना है। क्वेश्चन नंबर देखिए 58, इसमें आपसे क्रिटिकल पॉइंट पूछे गए, इसमें आपसे क्रिटिकल पॉइंट पूछे गए x cube minus two x square plus x plus one. तो क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए आपको डेरिवेटिव करना है, तो ये आ गया three x square minus four x plus one. अब इसको जब आप जीरो के बराबर पुट करोगे तो इसके फैक्टर भी कर लेते हैं। फैक्टर करोगे आप three x square minus three x minus x plus one, इसको जीरो के बराबर पुट करेंगे, three x common, x minus one minus one common, x minus one. तो एक फैक्टर हमारे पास x माइनस वन आ रहा है, दूसरा factor three x minus one आ रहा है। जब आप इसको जीरो के बराबर रख के x की वैल्यू निकालोगे तो वन आएगी और यहाँ से निकालोगे तो वन बाई थ्री आएगी। तो ये दोनों आपके पास क्रिटिकल पॉइंट आ रहे हैं, one and one by three. Option बनेगा फिफ्टी एट का सी।
फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। फिफ्टी नाइन्थ में कहता है आपसे probability डिस्ट्रीब्यूशन कर्व, आपको probability डिस्ट्रीब्यूशन दे रखा है आपको, उसमें वेरिएंस पूछ रहा है। तो वेरिएंस में यहाँ पर भी पहला काम हम क्या करेंगे, पहले तो के की वैल्यू निकालेंगे। अब के की वैल्यू आपने निकाली तो ये क्या बनेगा आपके पास, थ्री यहाँ से हो गया, three plus three six, six plus three nine, nine के आ गया। और इसकी जो वैल्यू होती है वन के बराबर होनी चाहिए इस सब का सम, तो के की वैल्यू आ गई वन बाय नाइन। अब जब हम वेरिएंस निकालते हैं तो वेरिएंस का जो फार्मूला होता है, वेरिएंस के फार्मूले में कहता है कि भाई आपको ई एक्स स्क्वायर फाइंड करना है और उसमें से आपको ई एक्स का होल स्क्वायर माइनस करना है। तो ई एक्स स्क्वायर का मतलब क्या है कि एक्स का स्क्वायर करके फिर उसको पी से मल्टीप्लाई करना। तो एक्स का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा आपके पास वन, और इसको के से मल्टीप्लाई करोगे आ जाएगा के, ये आ जाएगा फोर, फोर टू जा एट के, यहाँ पर आ गया नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन के, फोर का हो गया सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू के, इधर से आ गया आपके पास फोर्टी फाइव, फाइव का स्क्वायर करेंगे ट्वेंटी फाइव इंटू में के, ये बन गया। इसमें आपको माइनस करना है ई एक्स, ई एक्स में क्या करना है, बस आपको इन दोनों को मल्टीप्लाई करके लिखना है। तो ये आ गया के प्लस में टू टू ज़ा फोर के, थ्री थ्री ज़ा नाइन के, टू फोर ज़ा एट के एंड फाइव के, और इसका करना है आपको स्क्वायर। तो पहले इसको सिंप्लीफाई कर लो, बाद में के की जगह वन बाय नाइन पुट कर देंगे। तो five plus two seven, seven plus seven fourteen, fourteen plus में एट कितना हो गया twenty two, twenty two plus one twenty three, twenty three का थ्री आ गया, बचा two, two plus two four, four plus three seven, seven plus में टू नाइन, ये आ गया नाइन्टी थ्री के। के की जगह रख दिया हमने वन बाय नाइन, के की जगह रख दिया हमने वन बाय नाइन, तीन से काट लेते हैं इसे, तो ये तो आ गया आपके पास थर्टी वन बाय थ्री। यहाँ से देखो यहाँ पर कितना आएगा, five plus eight thirteen, thirteen plus nine twenty two, twenty two plus में फाइव ट्वेंटी सेवन, तो माइनस ट्वेंटी सेवन, के की जगह रख दो वन बाई नाइन और इसका करना है आपको स्क्वायर, तो थ्री का स्क्वायर आ जाएगा नाइन, तो ये बना आपके पास thirty one by three minus nine, तो नाइन थ्री ज़ा twenty seven, thirty one minus twenty seven यानी फोर अपॉन थ्री। देखो ऑप्शन में फोर अपॉन थ्री है क्या, तो फिफ्टी नाइन का जो ऑप्शन है वो आ गया हमारा ए।
अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटी पे चलते हैं। सिक्सटी क्वेश्चन में आपको क्या कहता है, सिक्सटी में कहता है कि probability डिस्ट्रीब्यूशन में आपको ई एक्स निकालना है। तो ये तो और क्वेश्चन सिंपल हो गया, पिछले वाले से तो बहुत सिंपल हो गया। तो यहाँ पर आपको सीधा ई एक्स निकालना है, मतलब आपको इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो तो आ जाएगा माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर, इसको इससे करेंगे माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स, इसको इससे करा माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स, इसको इससे करा माइनस ज़ीरो पॉइंट टू। इसको तो करने की ज़रूरत है नहीं। तो कितना आ गया, फोर प्लस में सिक्स टेन, टेन और प्लस एट एटीन, तो माइनस वन पॉइंट एट हमारा आंसर आ गया। ये बन गया इसका ऑप्शन बी। तो क्वेश्चन नंबर देखते हैं सिक्सटी वन। सिक्सटी वन में आपको ये कहता है कि if x is a random variable and a and b are the real number then the incorrect option, इनमें से इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है। तो देखिए इनकरेक्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो स्टैंडर्ड डेविएशन जब हम निकालते हैं तो ये हमें पता है कि वेरिएंस का स्क्वायर रूट होता है। तो ये तो फार्मूला हम कई बार यूज़ कर चुके हैं। तो ये वाला ऑप्शन जो है, ऑप्शन ये मतलब ठीक, वैसे आंसर ठीक है, मतलब ये फार्मूला ठीक है, लेकिन हमें तो यहाँ पर गलत वाला ढूंढना है। तो ये गलत नहीं है, ये ठीक है। अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर ये ई की पावर ए एक्स प्लस में बी आ रहा है, बी यहाँ पर रियल नंबर ही है, तो यहाँ पर ये जो रियल नंबर है ना, ये यहाँ पर प्लस में बी और आना चाहिए था इस फार्मूले के हिसाब से, यानी ये वाला फार्मूला इनकरेक्ट दिखाई दे रहा है। और चेक कर लेते हैं एक बार, ये वाला फार्मूला तो देखो आप कई बार यूज़ कर ही चुके हो, रह गया ये वाला फार्मूला। ये वाला फार्मूला हम कम यूज़ करते हैं, लेकिन ये वाले फार्मूला आपका करेक्ट है। क्यों करेक्ट है? जैसे आप ये वेरिएंस निकालते हो, जैसे हमने यहाँ वेरिएंस निकाला E x, variance of x, तो हमने ऐसे लिखा, तो इसको भी आप ऐसे लिख सकते हो, ऐसे ई और ए एक्स प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पर ये हो गया माइनस ई एक्स का होल स्क्वायर, एक्स क्या है यहाँ पर ए एक्स प्लस में बी, ए एक्स प्लस में बी, ई ए एक्स प्लस में बी, ठीक है, होल स्क्वायर तो ये बाहर है। और ये ई एक्स प्लस बी, जैसे मैंने यहाँ पर आपको बताया ई एक्स प्लस बी आपको ऐसे लिखना चाहिए, तो जब आप इसको ऐसे लिखोगे तो यहाँ से आपके पास ये क्या बनेगा, ई ए एक्स, और ये माइनस साइन लग रहा है इस वजह से ये माइनस बी आएगा। अब ये वाला जो माइनस बी है, जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो इस बी से ये वाला बी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, इस बी से ये वाला बी कैंसिल हो जाएगा, और कैंसिल होने के बाद यहाँ पर आंसर में देखो यहाँ पर कहीं बी हमें नहीं दिखाई दे रहा है, तो हमारा ये वाला ऑप्शन बी वाला फार्मूला भी ठीक है। तो फार्मूले हमारे ये तीनों ठीक है, ये वाला फार्मूला रॉन्ग है, मतलब ऑप्शन हमारा यही बनेगा सिक्सटी वन का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, यहाँ कहता है the mean of the number obtained on throwing a die having one written on the three faces. तीन फेस है, उसके जो तीन फेस हैं उस पर वन लिखा हुआ है, और टू ऑन टू फेसेस, दो दो फेस पे लिखा हुआ है और पाँच एक फेस पर लिखा हुआ है। तो probability हमें, मीन हमें बताना है कि इसका number obtain on throwing a die having one written, मीन, अब मीन हम निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इसमें x और पी एक्स ये दोनों हमें निकालने पड़ेंगे, probability डिस्ट्रीब्यूशन बनाना पड़ेगा। अब x की वैल्यू क्या हो सकती है, पी एक्स की वैल्यू क्या हो सकती है। वो कह रहा है कि डाई फेंकने पर आपके पास या तो वन आएगा, ठीक है, ये वन है, यहाँ पर आई नहीं है, ये वन है, one return on the three faces, तो x की वैल्यू वन आ सकती है। Two return on the two faces, x की वैल्यू टू आ सकती है। फाइव ऑन वन फेसेस, फाइव आ सकता है। जब आप वन लेंगे तो वन कितने फेस पर लिखा हुआ है, तीन फेस पर लिखा हुआ है, तो probability क्या बनेगी, थ्री बाई सिक्स, तो probability बनी थ्री बाई सिक्स। टू कितने फेस पर लिखा हुआ है, टू दो फेस पर लिखा हुआ है, इसकी probability बनी टू बाई सिक्स। फाइव कितने फेस पर लिखा हुआ है, वन बाई सिक्स। तो जब आप इसकी मीन निकालोगे तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, जैसे अभी हमने करा था मीन निकालने का फार्मूला क्या है, एक्स को पी एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, तो one into three by six ये आ जाएगा, two into two by six, five into one by six, तो फाइव प्लस में फोर नाइन, नाइन और थ्री ट्वेल्व, तो ट्वेल्व अपॉन में सिक्स, आंसर आ गया टू, ऑप्शन आ गया सिक्सटी टू का बी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number sixty three, index number. Index number किसको रिप्रेजेंट करता है? इंडेक्स नंबर सिमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन नहीं, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन नहीं, डेविएशन नहीं, स्पेशलाइज एवरेज इन परसेंटेज। तो इसका जो ऑप्शन है सिक्सटी थ्री का ऑप्शन बनेगा डी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर में देखिए आपको यहाँ पर ऑब्जेक्टिव फंक्शन ये दिया हुआ है, ऑब्जेक्टिव फंक्शन के अलावा सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट्स दिए हुए हैं और आपसे यहाँ पर पूछ रहा है कि मिनिमम वैल्यू, तो आपको इसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो एक नंबर के हिसाब से अगर हम बात करें तो क्वेश्चन थोड़ा लेंदी है, क्योंकि यहाँ पर आपको ग्राफ बनाना पड़ेगा। अगर ऑप्शन हमें मिलता है स्किप करने का तो हम इसको स्किप करेंगे, लेकिन मैं आपको करवा रहा हूँ समझने के लिए कि अगर करना पड़ जाए, मान लो इस तरह के ऑप्शन आ जाए कि आपके पास आपने ऑलरेडी टेन स्किप कर दिए हैं और ये ग्यारहवां क्वेश्चन आ गया, तो फिर आप क्या करोगे, तो उसका भी तरीका आप बताता हूँ। तो पहले आपको इसका ग्राफ बनाना पड़ेगा। ठीक है, ग्राफ जब आप बनाएंगे इसका तो यहाँ पर देखो x की जगह जीरो करेंगे तो y की वैल्यू आ रही है फाइव, तो इधर आ गया आपके पास जीरो फाइव, ये पॉइंट आ गया। और अगर हम y को जीरो करते हैं तो x की वैल्यू आएगी माइनस फाइव अपॉन टू, तो माइनस फाइव अपॉन टू यहाँ कहीं आ गया, तो आपके पास एक लाइन तो ये आ गई। अब दूसरी लाइन आप ड्रॉ करते हैं तो x की जगह जीरो, y की वैल्यू आएगी थ्री, तो इधर कहीं आ गया जीरो थ्री, और y की वैल्यू जीरो करेंगे तो x की वैल्यू आएगी वन, तो x की वैल्यू वन यहाँ पर आ गई, तो ये लाइन आ गई हमारे पास। अब तीसरी लाइन और देखना है, x की वैल्यू जीरो तो y की वैल्यू आएगी आपके पास माइनस फोर, तो y की माइनस फोर यहाँ कहीं ले लेते हैं, और y को ज़ीरो करेंगे तो x की वैल्यू आएगी सिक्स, तो x की वैल्यू आ गई सिक्स। तो यहाँ से ये लाइन ये गई। अब ये आपके पास ग्राफ बन रहा है। अब कॉर्नर पॉइंट मेथड इसके कॉर्नर पॉइंट से इसके कॉर्नर पॉइंट निकालने पड़ेंगे आपको। तो पहले शेडेड पार्ट देखते हैं कौन सा आएगा। तो यहाँ पर देखो जीरो जीरो पुट करोगे तो इधर आ रहा है zero greater than equals to minus five, तो सिचुएशन ट्रू है। तो ट्रू होने का मतलब है ओरिजिन की तरफ शेड होगा। तो इसका जो शेडेड पार्ट है, इस वाली लाइन का शेडेड पार्ट आएगा नीचे की तरफ, ओरिजिन की तरफ। यहाँ पर पुट करोगे तो यहाँ आएगा zero greater than equals to three, ये फॉल्स आ रहा है। तो इसमें ओरिजिन की तरफ शेड नहीं होता, तो ओरिजिन इधर है तो इसका शेड इस साइड बनेगा। और यहाँ पर पुट करेंगे तो आएगा zero less than equals to twelve, तो यहाँ पर ये ट्रू आ रहा है, तो इसका शेड ओरिजिन की तरफ आएगा, मतलब इस ये लाइन है तो इस तरफ शेड आएगा ओरिजिन की तरफ। अब तीनों का कॉमन रीजन देखेंगे और साथ में आपको ये भी दिया हुआ है, तो यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपका आंसर रहेगा। तो इन तीनों का कॉमन रीजन हमारा ये वाला बन रहा है, ये वाला बन रहा है, अनबाउंडेड बन रहा है। तो लेकिन कॉर्नर पॉइंट इसके एक तो देखो ये आ रहा है, एक कॉर्नर पॉइंट ये आ रहा है, एक कॉर्नर पॉइंट ये है और एक कॉर्नर पॉइंट ये है। ये चार कॉर्नर पॉइंट है, इनको आप पुट करके वैल्यू निकाल के देखो क्या आएगी। जीरो फाइव पुट करेंगे तो आएगा यहाँ पर हंड्रेड, क्योंकि जीरो से इसको पुट सॉल्व करोगे तो ये तो जीरो हो गया, तो ट्वेंटी फाइव से हंड्रेड हो गया। इससे सॉल्व करेंगे जीरो थ्री से तो आएगा सिक्सटी, इससे सॉल्व करेंगे वन जीरो से तो आएगा माइनस फिफ्टी, और इससे सॉल्व करेंगे सिक्स जीरो से तो आएगा माइनस थ्री हंड्रेड। तो अब यहाँ पर अनबाउंडेड है तो हमें यहाँ चेक वेक करने की जरूरत नहीं, एम सी क्यूज़ कर रहे हैं हम। तो हमारे पास इन सब में से जो मिनिमम वैल्यू है वो आ गई माइनस थ्री हंड्रेड, तो ऑप्शन बन गया इसमें ए। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव पे। सिक्सटी फाइव में कहते हैं the value of an objective function is maximum under linear constraints. तो आपको मैक्सिमम वैल्यू बतानी है, लीनियर कंस्ट्रेंट्स अगर आपको दे रखे हैं तो वो जीरो जीरो पर निकलेगी या फिजिबल रीजन के सेंटर में निकलेगी या किसी भी वर्टेक्स पर निकलेगी या फिर at the vertex which has the maximum distance. जैसे अभी अभी हमने मिनिमम वैल्यू निकाली, हमने कॉर्नर पॉइंट निकाले, अब वो कॉर्नर पॉइंट में किसी पर भी निकल सकती है मिनिमम वैल्यू, ऐसा तो नहीं है कि भाई वो मिनिमम डिस्टेंस होगा उससे, तो ऐसा कुछ फिक्स नहीं होता कि मिनिमम डिस्टेंस होगा या मैक्सिमम डिस्टेंस होगा। तो ये वाला ऑप्शन भी गलत है, ये भी गलत है, लास्ट वाला भी गलत है, इसमें ऑप्शन बनेगा सी, किसी फिजिबल रीजन के किसी भी वर्टेक्स पर वैल्यू निकल सकती है। तो इसमें ऑप्शन बन गया आपका सी, आ, हाँ सी है उसमें। सिक्सटी सिक्स में देखते हैं, यहाँ पर कहता है आपसे, कहता है कॉर्नर पॉइंट आपको दे रखे हैं, इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं, जेड ये दे रखा है आपको, और ये कह रहा है कि जो पी और क्यू की कंडीशन आपको बतानी है, मैक्सिमम वैल्यू जेड की इस पॉइंट पर मिल रही है और इस पॉइंट पर मिल रही है। अब इन पॉइंट के मिलने का मतलब क्या है कि ये x की वैल्यू फिफ्टीन है, y की वैल्यू फिफ्टीन है, तो आप यहाँ पर पुट कर दो, ठीक है। यहाँ पर जो z आया हमारे पास, x की जगह पुट कर दो यहाँ पर, ये आ जाएगा फिफ्टीन पी और क्यू वाई है तो वहाँ भी आ जाएगा फिफ्टीन पी। अब जो मैक्सिमम वैल्यू हमारी इस पर निकली है उसी पॉइंट पर, मतलब वही मैक्सिमम वैल्यू हमारी इस पॉइंट पर भी निकली है, यानी मैक्सिमम वैल्यू तो बराबर है, पॉइंट डिफरेंट है। तो अब इस पॉइंट को मैं यहाँ पुट करता हूँ जीरो इंटू पी तो जीरो आ जाएगा, twenty into Q twenty Q आ जाएगा। दोनों को बराबर रखना है क्योंकि दोनों से आपकी मैक्सिमम वैल्यू दोनों से सेम आ रही है। तो अब यहाँ से देखो फिफ्टीन पी, इसको इधर ले जाओ पी को, यहाँ पर पी नहीं आएगा, यहाँ तो क्यू आना चाहिए ना, फिफ्टीन क्यू। तो फिफ्टीन पी को हम इधर रखते हैं, फिफ्टीन क्यू को उधर ले जाके माइनस करोगे फाइव क्यू आ जाएगा, फाइव से इसको काट दोगे तो यह आएगा आपके पास three P equals to Q, three P equals to Q, option बनेगा इसमें सिक्सटी सिक्स का बी। सिक्सटी सेवन्थ क्वेश्चन पे देखो, देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन देखते हैं। सिक्सटी सेवन में कहता है कि company intend to create a sinking fund to replaces the at the end of twenty year asset costing rupees five lakh. एक कंपनी है, उसको सिंकिंग फंड रिप्लेस करना है, सिंकिंग फंड उसको बनाना है, बीस साल का टाइम है उसके पास और फंड उसको इतना इकट्ठा करना है। वो कह रहा है जो इंटरेस्ट रेट है पाँच परसेंट है, तो अपने प्रॉफिट में से कितना अमाउंट वो रखे हर साल ताकि उसका जो सिंकिंग फंड है वो बन जाए। तो सिंकिंग फंड के लिए अमाउंट ये है। तो फार्मूला हमारे पास सिंकिंग फंड का क्या होता है, A equals to R one plus में I raise to power N minus one divided by I. ठीक है, ये सिंकिंग फंड का फार्मूला हो गया। अब यहाँ पर अमाउंट आपको दे रखा है फाइव लाख, आर आपको फाइंड करना है, वन प्लस आई, आई कितना है पाँच परसेंट मतलब जीरो पॉइंट जीरो फाइव, टाइम कितना है बीस साल, minus one divided by zero point zero five. इस फाइव को आप यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव और डेसिमल के बाद दो प्लेस हैं, दो जीरो छोड़ के यहाँ पर आपने तीन जीरो लगा दी। ये वन पॉइंट जीरो फाइव की पावर ट्वेंटी, इसकी वैल्यू आपको यहाँ पर इसने दे दी two point six five three two. इसमें से वन माइनस करना है, तो माइनस करने के बाद आपके पास जो वैल्यू है वहाँ से आ जाएगी one point six five three two, ये आ जाएगी आपके पास आर। अब इसको आपको इससे डिवाइड करना है। अब इससे डिवाइड करोगे, एक तो डेसिमल हटाओगे, आपके पास चार जीरो और बढ़ जाएंगी, तो आपके पास कुछ इस तरह से आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और इसको डिवाइड करना है आपको one six five three two से। अब ये डिवाइड आपको करना पड़ेगा, अप्रोक्सीमेशन वैल्यू से काम चलेगा नहीं, डिवाइड हमें करना ही पड़ेगा। हाँ, डिवाइड कर आपको पूरा नहीं करना पड़ेगा, ये आपको यहाँ ऑप्शन में फ़ायदा है। देखिए जब ऑप्शन यहाँ पर थोड़े से ज़्यादा क्लोज है, अगर ऑप्शन थोड़े से और डिफरेंट होंगे तो और छोटा हो जाएगा हमारा आंसर, हमारा सॉल्व करना। अब जब आप इसको निकालोगे, देखो यहाँ वन आ रहा है, यहाँ वन आ रहा है, आपको क्वोशेंट पता है कि क्वोशेंट तो आपका वन आना ही है, क्वेश्चन आपका वन आना ही है, आपको कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। One six five three two minus करोगे nine, ten minus two eight, nine minus three six, nine minus five four, और यहाँ पर आ जाएगा fourteen minus six eight. Zero उतारोगे। अब क्वेश्चन क्या आ रहा है मत सोचो, अगली वैल्यू क्या है सबकी, यहाँ पर फाइव है, अगला क्वेश्चन फाइव आएगा, उसको सॉल्व करके लिख लो। उससे अगला क्वेश्चन क्या है, वन है, ठीक है, सब में वन आ रहा है, उसको सॉल्व करके लिखो। अगले क्वेश्चन पे पहुंचोगे तो आपको आपका आंसर मिल जाएगा। यहाँ पर टू, यहाँ पर वन है, यहाँ जीरो है, यहाँ पर टू है, यहाँ फोर है। अगले क्वेश्चन पे जैसे ही पहुंचोगे आप इनमें से जो भी वैल्यू आएगी वही आपका ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर अगर मैं आपको ऑप्शन बता दूँ तो इसका ऑप्शन बनेगा आपका सी, ये हमारा आंसर बनेगा। इसको आप आगे और डिवाइड करके देखेंगे तो ये ऑप्शन बन जाएगा, लेकिन डिवाइड करते समय ऑप्शंस को ध्यान में रखना, ये नहीं कि पूरा डिवीज़न करने में लग जाओ, ऐसा मत करना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, अब यहाँ पर कहता है कि एक कंपनी है, उस कंपनी में एक बॉन्ड इशू किया, फेस वैल्यू टेन थाउजेंड है और एनुअल डिविडेंड एट पॉइंट फाइव परसेंट है। एनुअल डिविडेंड मतलब ये हो गया R. The bond will be redeem at the par, par value पे बॉन्ड रिडीम होगा, तो जो एफ होता है फार्मूले के अंदर उसकी वैल्यू भी आ गई आपके पास, अ, टेन थाउजेंड। एफ की वैल्यू भी यही होगी और फेस वैल्यू भी यही होगी, दोनों वैल्यू यही होगी। टाइम आपको दे रखा है दस साल का। If the investor wishes a yield rate of eight percent, अगर इन्वेस्टर को यील्ड रेट चाहिए आठ परसेंट, तो आपको ये बतानी है कि बॉन्ड का जो परचेज प्राइस है वो कितना है, जो फेयर प्राइस है, प्रेजेंट वैल्यू है वो कितनी है। तो प्रेजेंट वैल्यू निकालने के लिए पहले आपको निकालना है सी। सी आप कैसे निकालेंगे, जो फेस वैल्यू है हमारे पास टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड ये ना, हाँ, उसका एट पॉइंट फाइव परसेंट निकालेंगे। इसका भी जीरो यहाँ से हटा लो, तीन जीरो ये कट गई तो ये आ जाएगा एट फिफ्टी। अब यहाँ पर जब आप इसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालोगे तो फार्मूला क्या होता है हमारे पास, फार्मूला आपको याद है तो लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है, सीधा वैल्यू पुट करना। मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, चेक कर लेना एक बार कोई गलती हो तो फार्मूले में, ठीक है। फार्मूले आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से याद होने चाहिए। अब यहाँ पर आपके पास ये आ गया eight fifty, one minus one plus I, तो वन प्लस आई, आई कितना है आपके पास आठ परसेंट, आठ मतलब जीरो पॉइंट जीरो एट बनेगा और वन में एट ऐड करोगे तो ये बन जाएगा। पावर कितनी है इसकी, एन, एन कितना है यहाँ पर टेन, तो पावर आ गई माइनस टेन। यहाँ पर भी आपको वैल्यू दे रखी होगी, उससे पता चल जाएगा, डिवाइडेड बाय आई, आई आपके पास आ गया जीरो पॉइंट जीरो एट।
एफ कितना है टेन थाउजेंड, वन प्लस में I raise to power minus N, यानी यहाँ भी आ जाएगा वन पॉइंट जीरो एट की power minus N minus ten. तो आपको बस अब वैल्यूज़ पुट करनी है, इसकी वैल्यू पुट करनी है, इसकी वैल्यू पुट करनी है, इसकी जो वैल्यू है ना ये बहुत बड़ी वैल्यू आपको दे रखी है, ठीक है, बहुत बड़ी वैल्यू दे रखी है। इतनी बड़ी वैल्यू मुझे लगता नहीं कि इतनी बड़ी वैल्यू आएगी, ठीक है। आ, ये क्वेश्चन मेरे ख्याल आर डी शर्मा से उठा रखा है, वहाँ पर दे रखी होती है ऐसी एट नौ डिजिट की वैल्यू, तो इतनी बड़ी वैल्यू नहीं आएगी, लेकिन जो भी वैल्यू आएगी अगर आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो आपको करना तो पड़ेगा ही, ठीक है। और इसलिए क्वेश्चन को जब आप रीड करोगे, रीडिंग टाइम जो आपको मिलेगा उसमें आप ये डिसाइड करना कि क्वेश्चन आपको कौन सा रखना है कौन सा छोड़ना है। इसका मैं यहाँ पर डेसिमल हटाऊंगा तो डेसिमल हटा के दो जीरो ऊपर आ जाएगी, ये एट आ गया, वन माइनस ये वैल्यू पुट करेंगे zero point four six three one nine three four nine, और यहाँ पर भी इस वैल्यू को हम पुट करेंगे। अब आपको इसकी कैलकुलेशन करनी है, इसको यहाँ मल्टीप्लाई करना है, इसको यहाँ मल्टीप्लाई करके दोनों को ऐड करना है, ऐड करके जो आपका आंसर बनेगा, आंसर बनेगा इसमें ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन। यहाँ पर आपको स्टेटमेंट दे रखी है दो। अब स्टेटमेंट जो दे रखी है उसमें देखो कि यहाँ पर क्या कहता है, the solution set of the system of linear inequality this and this is this. तो सॉल्यूशन सेट इस लीनियर इनइक्वलिटी का वो ये है। तो पहले तो ये चेक करो कि ये है भी नहीं भी। तो two x minus one inequality क्या है, two x minus one greater than equals to one. इसको मैं इधर ले गया तो x की वैल्यू तो आ गई वन बाई टू से बड़ी, इधर जाके टू हो जाएगा ये, तो टू से टू कट जाएगा तो x की वैल्यू आ गई आपके पास greater than equals to one, ठीक है। अब दूसरी इनइक्वलिटी क्या कहती है, उसमें कहता है कि three x minus four greater than equals to eight. तो इसको आप इधर लेके जाओगे, एट प्लस फोर में ट्वेल्व, एक्स की वैल्यू आ जाएगी greater than equals to four. तो इनका जो कॉमन सॉल्यूशन हम निकालेंगे, कॉमन सॉल्यूशन इसका बनेगा भाई वन से वैल्यू बड़ी है, यानी वन से लेकर इन्फिनिटी तक। अगर नंबर लाइन पर हम करें तो वन से लेकर इन्फिनिटी तक वैल्यू जाएगी। और यहाँ पर आप देखो कह रहा है कि फोर से लेकर इन्फिनिटी तक वैल्यू जाएगी, तो ये वाला पार्ट जो है ना ये दोनों का कॉमन पार्ट है, यानी फोर से लेकर इन्फिनिटी तक वैल्यू हो सकती है, फोर से लेकर इन्फिनिटी। इन्फिनिटी पर हमेशा ओपन इंटरवल रहता है, लेकिन इसने यहाँ पर आपको क्लोज इंटरवल दिया हुआ है। तो जो ऑप्शन ए है, जो असर्शन है, वो आपका फॉल्स है। अब असर्शन अगर फॉल्स है तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर कह रहा था कि भाई ए और आर दोनों ट्रू है, यहाँ पर कह रहा है कि ये भी दोनों ट्रू है, यहाँ पर ए कह रहा है ट्रू है और यहाँ पर कह रहा है ए फॉल्स है, तो ऑप्शन तो आपका यही बन गया। आपको रीज़न चेक करने की यहाँ पर ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। आपका ऑप्शन है वो वहीं से निकल गया और इसको बिना सॉल्व करे भी आप निकाल सकते थे, क्योंकि इन्फिनिटी पर कभी भी क्लोज इंटरवल नहीं आएगा।
तो अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, यहाँ पर कहता है the solution set of the equation. अगर आपको इस तरह से इक्वेशन दे रखी होती है, कहता है कि इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू फाइव से कम है या फाइव के इक्वल है, तो इसका मतलब है कि जो एक्स प्लस टू की वैल्यू है वो माइनस फाइव से लेकर प्लस फाइव तक के बीच में लाई कर रही है। इसका मतलब ये होता है, यहाँ से टू को हटा दो, टू को हटाने का मतलब है माइनस टू करना है, इधर से माइनस टू करेंगे ये आ जाएगा, इधर से एक्स रह जाएगा, इधर से माइनस टू करेंगे थ्री आ जाएगा, तो माइनस सेवन से लेकर थ्री तक हमारा आंसर आ गया। दोनों तरफ क्लोज ब्रैकेट लगानी है तो ऑप्शन बनेगा सेवेंटी का ए। सेवेंटी फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें आपको क्या दिया हुआ है। यहाँ स्टेटमेंट में कहता है द स्टैटिस्टिकल कांस्टेंट और measure of the population like mean, mu, variance etcetera are called the parameter of the population. ठीक है, ये बात ठीक है कि इनको हम पैरामीटर्स बोलते हैं। स्टेटमेंट सेकंड में क्या कहता है यहाँ पर, the statistical measure measure और constant computed from the sample observation are alone like mean, variance etcetera are called the statistic. तो ये भी स्टेटमेंट तो ठीक है, इसमें बस ये जो वेरिएंस होता है, वेरिएंस को हम यहाँ पर इससे डिनोट नहीं करते, हम एस से डिनोट करते हैं। जो स्टेटिस्टिक होते हैं उनको हम स्मॉल लेटर से डिनोट करते हैं। तो अगर मैं इसको कंसिडर ना करूं स्टेटमेंट में तो दोनों स्टेटमेंट ट्रू है, तो दोनों स्टेटमेंट हमारी ट्रू है, वो स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट ट्रू, ये हमारा ऑप्शन बन जाएगा ए। लेकिन अगर मैं इसको कंसिडर करके चलूँ, लेकिन इसको आपको कंसिडर करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि यहाँ पर इसने वर्ड्स में लिखा हुआ है वेरिएंस, तो इसको कंसिडर मत करो। तो हमारी जो स्टेटमेंट है वो दोनों स्टेटमेंट ट्रू बनेंगी, वन बी और टू बी। जो सैंपल से हम निकालते हैं, ठीक है, उसको हम बोलते हैं स्टेटिस्टिक, और जो पॉपुलेशन से निकालते हैं उसको हम बोलते हैं पैरामीटर्स। अब सेवेंटी टू जो क्वेश्चन है इसके अंदर भी आपके पास स्टेटमेंट है, इसमें कहता है कि भाई a set of statistical observation taken at different point of time usually at equal equal interval is known as a time series. तो ये टाइम सीरीज आपको दी है, ईयर दिया हुआ है सारा, ठीक है, फिर शुगर प्रोडक्शन दी हुई है आपको, तो ये टाइम सीरीज तो बन रही है। अब उसके बाद ये क्या कहता है यहाँ पर स्टेटमेंट वन, अच्छा ये स्टेटमेंट वन थी और ये स्टेटमेंट टू के अंदर आपको टाइम सीरीज दे रखी है, तो ये स्टेटमेंट भी ट्रू है, ये स्टेटमेंट भी ट्रू है, ऑप्शन आपका बन गया यहाँ पर statement one and statement two both are true. Seventy three question हम देखते हैं, इसके अंदर कहता है the present value of perpetuity, present value निकालनी है, परपेचुटी की निकालनी है। परपेचुटी किस टाइप की है, यहाँ पर ये बिगिनिंग में हो रही है, बिगिनिंग में होने का मतलब है परपेचुटी ऑफ टाइप टू है, तो इसका फार्मूला क्या होता है, आर प्लस आर अपॉन में आई।
तो आर कितना है, परपेचुटी है तीन हज़ार एक सौ बीस, थ्री वन टू ज़ीरो, और आई कितना है, आई है छः परसेंट, छः परसेंट का मतलब सिक्स इंटू में हंड्रेड, तो छः से आप इसको काट लो, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो ये बन गया आपके पास three one two zero plus five two zero zero zero, तो फिफ्टी टू प्लस में three, fifty five thousand one hundred and twenty, option बन गया आपका इसमें सी। तो सेवेंटी थ्री का ऑप्शन बन गया सी। सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन में देखो, a person buys a house for which he agree to pay rupees five thousand at the end of each month for the eight years. If money is worth twelve percent converted monthly, then the cash price of the house. Cash price of the house मतलब आपको पी की वैल्यू यहाँ पर आपको फाइंड करनी है। अब यहाँ पर वो बंदा क्या कर रहा है कि वो हाउस खरीदने के लिए इतनी इंस्टॉलमेंट देने को तैयार है पाँच हज़ार रुपये की at the end of each month for the eight year, यानी जो ई एम आई है वो आपको इसने दे रखी है फाइव थाउजेंड, आठ साल तक दे रहा है, तो टाइम कितना हो जाएगा, आठ को बारह से मल्टीप्लाई कर देंगे, और रेट कितना है बारह परसेंट है, तो रेट रह जाएगा आपका वन परसेंट बारह से डिवाइड करने के बाद। अब यहाँ पर आपको फार्मूला यूज़ करना है ई एम आई का। ई एम आई का कौन सा फार्मूला यूज़ करना है जिसमें आपको ये पावर जो है माइनस में दे रखी है, तो इसमें जो फार्मूला ई एम आई का आप लगाओगे, ये फार्मूला हमारे पास आता है E M I equals to P into में I one minus one plus I raise to power minus N. Power जब माइनस होगी या पावर जब प्लस होगी, ये सारे फार्मूलेज मैंने आपको बता रखे, कौन सा कब लगाना है ये भी बता रखा है। नहीं आपको ध्यान है तो जो Financial Mathematics का basic concept वाला वीडियो वो देख लेना, सारे फार्मूले क्लियर कर लेना। अब आपको ई एम आई की वैल्यू दे रखी है फाइव थाउजेंड, ये आपको फाइंड करना है। लोन प्राइस कितना है, वन प्लस आई करोगे तो यही आएगा वन पॉइंट जीरो वन इसकी पावर माइनस नाइन्टी सिक्स, तो आपके पास यही वैल्यू आनी है। तो आप डायरेक्टली ये वैल्यू उठा के लिख दो, बेशक कोई पंगा ही नहीं है। Zero point three eight four seven two two nine seven zero one. Paper बनाने वाले वाले ने भी बड़ा अत्याचार कर रखा है, इतनी बड़ी बड़ी वैल्यूज़ दे रखी है। वन में से आप इसको माइनस करके इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा आपके पास फाइव थाउजेंड। वन में से इसको माइनस करेंगे तो टेन माइनस वन नाइन, फिर यहाँ nine, nine minus seven two, nine minus nine zero, यहाँ सेवन, यहाँ सेवन, यहाँ टू, यहाँ फाइव, यहाँ वन, यहाँ सिक्स और यहाँ पर जीरो। अब यहाँ से अगर आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको इसी से पता चल जाएगा फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, थर्टी यहाँ पर सिर्फ यहीं पर है और कहीं ऑप्शन में आसपास वाला भी नहीं है जो हम सोचें आगे, तो आपके पास ऑप्शन बनेगा इसका ए। Seventy fifth question, सेवेंटी फिफ्थ क्वेश्चन में कहता है कि भाई a mainframe a computer whose cost is rupees 5 lakh will depreciate to scrap value of rupees 50,000 in 5 year. पाँच साल के अंदर उसकी स्क्रैप वैल्यू इतनी रह जाती है। By linear method of depreciation the book value of the computer at the end of third year. तो तीन साल के बाद उसकी बुक वैल्यू क्या है? तो आपको यहाँ पर उसने बता दिया कि ओरिजिनल कॉस्ट है पाँच लाख, डेप्रिसिएशन अमाउंट निकालना है, पाँच लाख उसकी ओरिजिनल कॉस्ट है, पचास हज़ार रुपये स्क्रैप वैल्यू मिल गई, कितने साल में? पाँच साल में। तो पाँच लाख में से पचास हज़ार आप माइनस करोगे तो चार लाख पचास हज़ार, पाँच से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे तो नब्बे हज़ार रुपये एक साल के अंदर वैल्यू डेप्रिशिएट हो रही है। तो तीन साल के अंदर कितनी हो गई? नब्बे को तीन से मल्टीप्लाई कर दो, तो नब्बे को तीन से मल्टीप्लाई करोगे दो लाख सत्तर हज़ार, इतनी वैल्यू डेप्रिशिएट हो गई। तो टोटल वैल्यू कितनी थी? पाँच लाख। पाँच लाख में से दो लाख सत्तर हज़ार माइनस करोगे तो बचेगा आपके पास दो लाख तीस हज़ार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स। अब यहाँ पर आपको कुछ मतलब केस स्टडीज़ दे रखी है और उस केस स्टडीज़ को आपको सॉल्व करना है। अब जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपके पास कमोडिटी दे रखी है, index value by using Laspeyres method. तो लेस्पियस मेथड में क्या होता है, जो फार्मूला होता है हमारे पास, फार्मूला क्या होता है हमारे पास, sigma P one Q zero sigma P zero Q zero into में हंड्रेड। ये हमारे पास लेस्पियस मेथड में फार्मूला होता है। तो पी वन क्यू जीरो को मल्टीप्लाई करेंगे आप, पी वन आपके पास ये है, ये पी वन है और ये आपके पास क्यू वन हो गया, ये आपके पास हो गया पी जीरो और ये हो गया क्यू जीरो। तो आपको चाहिए P one Q zero, P one और सॉरी पी वन और क्यू जीरो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो। एटीन वन जा एटीन, तो यहाँ पर लिख लेते हैं एटीन वन जा एटीन, एटीन वन जा एटीन प्लस में वन, ये आ गया नाइनटीन, वन नाइन्टी एट। अब यहाँ से इसको मल्टीप्लाई करो, सिक्स को फोर्टी टू से टू फिफ्टी टू, फाइव को इससे करेंगे वन फिफ्टी और इससे करेंगे वन सिक्सटी। इनका टोटल करो, आठ और दो दस, नौ और पाँच चौदह, चौदह और पाँच उन्नीस, छः पच्चीस छब्बीस, दो आया, दो और एक तीन, दो पाँच और दो सात, सेवन सिक्सटी। तो यहाँ पर ऊपर तो आ गया आपके पास सेवन सिक्सटी। अब आपको चाहिए नीचे P zero Q zero, P zero Q zero, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, बारह को ग्यारह से करोगे आप मल्टीप्लाई, one three two, twenty five six ज़ा वन फिफ्टी, थर्टी टू फाइव ज़ा वन सिक्सटी, ट्वेंटी फिफ्टीन एट ज़ा वन ट्वेंटी, दो आ गया, पाँच तीन आठ, आठ छः चौदह और दो सोलह, चार और एक पाँच, तो ये आ गया आपके पास फाइव सिक्स टू इंटू में हंड्रेड। अब इसको आपको सॉल्व करना है, सॉल्व करके आपका आंसर क्या आएगा, जितना इसको काट सकते हो उतना काट लो, ठीक है। चार से अगर हम काटें, चार से तो नहीं कटेगा, दो से कट जाएगा। तो थ्री एटी को टू एटी वन से डिवाइड करके देखो क्या आपके पास बनेगा। थ्री एटी को टू एटी वन से अगर हम डिवाइड करें तो पहले तो वन पे जाएगा, टेन माइनस वन नाइन और यहाँ सेवनटीन माइनस एट नाइन, तो ज़ीरो उतारेंगे, डेसिमल लगा दो। अब इसको आप करोगे थ्री पे जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री टू जा सिक्स और two eight, ten minus three seven, eight minus four four और नाइन माइनस एट वन, ज़ीरो उतारोगे तो अब देखो वन पॉइंट थ्री, मैं हंड्रेड को भी मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, वो डेसिमल इधर ले आना आप। तो वन के बाद यहाँ पर थ्री आ रहा है, यहाँ भी थ्री आ रहा है। अब उसके बाद जो नंबर आया वन फोर सेवन जीरो, तो हम फाइव से करेंगे तो आ जाएगा, तो यानी ऑप्शन बनेगा हमारा सी। यानी आपको पूरा करने की ज़रूरत नहीं है, जितना रिक्वायर है उतना ही करना। अब ऐसे ही आपको यहाँ पर निकालना पड़ेगा, नेक्स्ट में पाशे मेथड से निकालना पड़ेगा। पाशे मेथड में हमें डाटा वो यूज़ करना पड़ेगा, तो डाटा हम ऐसे कर लेते हैं, ऐसे। तो यहाँ पर अब कह रहा है आपके पास पाशे मेथड के अंदर जो फार्मूला होता है हमारे पास, उसमें होता है सिग्मा पी वन क्यू वन और पी जीरो क्यू वन। तो P one Q one, P one आपके पास ये है, क्यू वन ये है, इनको मल्टीप्लाई कर लो। एटीन फाइव ज़ा नाइन्टी और एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर प्लस में नाइन सिक्सटी थ्री, यहाँ पर फोर ट्वेंटी, फोर फिफ्टी और टू फोर्टी, तीन दो पाँच पाँच दस चार चौदह, एक बचा छः और एक सात, चार ग्यारह, चार पंद्रह और दो सत्रह। यहाँ पर आ गया आपके पास वन सेवन फोर जीरो। इंटू में हंड्रेड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, डेसिमल दो प्लेस इधर रख लेंगे पिछले क्वेश्चन की तरह, ठीक है। अब डिवाइड में क्या आएगा इसके, पी जीरो क्यू वन, तो पी जीरो आपके पास ये है, क्यू वन ये है, तो इसको आपको इससे मल्टीप्लाई करना है। तो ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी और ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स प्लस में सिक्स, ट्वेंटी फाइव को इससे करेंगे टू फिफ्टी, थर्टी टू को फिफ्टीन से पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तीन पैंतालीस और तीन अड़तालीस, बारह को पंद्रह से करेंगे एक सौ अस्सी, आठ आठ सोलह पाँच इक्कीस और दो तेईस, बचे दो, चार और दो छः, छः और दो आठ, चार बारह और एक तेरह। तो ये आ गया आपके पास वन थ्री थ्री जीरो, ये zero zero cancel. One seven four को डिवाइड करना है ना बस आपको वन थ्री थ्री से, जितना काम, ज़रूरी नहीं है कि आपको हंड्रेड लिखना है फिर उसको जीरो जीरो लगा के फिर डिवाइड करना है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, शॉर्ट में करो जितना कर सकते हो। इसको करेंगे वन थ्री थ्री आ जाएगा, four minus three one, seven minus three four, zero आएगा, डेसिमल लगाओ। अब कितने पे जाएगा, अब चला जाएगा ये दो पे, दो पे देखो दो पे है ऑप्शन, हाँ तीन पे जाएंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा थ्री प्लस वन फोर, थ्री पे चला जाएगा।
टेन माइनस नाइन वन और टेन माइनस नाइन फिर वन आ गया आपके पास, फिर ज़ीरो उतारोगे। अब ये कितने पे चला जाएगा, अब तो यहाँ ज़ीरो लगानी पड़ेगी, तो वन थ्री के बाद ज़ीरो आएगा, यानी ऑप्शन बनेगा सेवेंटी सिक्स का ए। अब नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट। तो सेवेंटी एट में हमें क्या दिया हुआ है, सेवेंटी एट में कहता है तो फिशर मेथड है is considered as ideal index. इसको आइडियल इंडेक्स मेथड हम क्यों बोलते हैं? इसको आइडियल इंडेक्स इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये टाइम रिवर्सल टेस्ट को सेटिस्फाई करता है और it is based on the geometrical mean which is regarded as the best mean for calculating index number. तो ये दोनों ऑप्शन जो है, दोनों ऑप्शन इसके ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन सी है वो ये बनेगा both A and B are true. The index value by the using Fisher method. अब जो हमने अभी निकाला था लेस्पियर्स से और पासे से, तो हमारे पास क्या होता है कि वैसे तो फिशर मेथड क्या होता है कि इन दोनों का ज्योमेट्रिक मीन होता है। तो वहाँ पर हमने देखा कि भाई ज्योमेट्रिक मीन जो हमारा आ रहा है वो, अ, अगर हम उसके हिसाब से निकालेंगे जो हमारे आंसर आए थे, हमारे आंसर क्या क्या आए थे वो आंसर एक बार मुझे लिखने पड़ेंगे, एक बार नोटबुक पे लिख लेते हैं हम। हमारे पास इसका आंसर आया था सी सेवेंटी सिक्स का, इसमें वैल्यू आई थी हमारे पास one three five point two three और इसमें वैल्यू आई थी one three zero point eight three. ठीक है, ये वैल्यूज़ हमारे पास थी। अब इसमें अगर हम इससे निकालेंगे, अ, फिशर मेथड से, तो फिशर मेथड वैसे तो ज्योमेट्रिक मीन होता है, लेकिन अगर हम इन दोनों वैल्यू का ज्योमेट्रिक मीन निकालें तो वो बड़ा लंबा काम हो जाएगा। तो दूसरा तरीका क्या होता है, अप्रोक्सीमेट वैल्यू हम इससे निकाल सकते हैं कि इस जो फिशर मेथड के जो फार्मूला अंदर लगाते हैं इन दोनों का हम अर्थमेटिक मीन निकाल दें, ज्योमेट्रिक मीन की जगह अर्थमेटिक मीन निकाल दें लेस्पियर्स प्लस में पास। तो लेस्पियर्स की जो वैल्यू थी one thirty five point two three थी प्लस one thirty point eight three थी, इन दोनों का सम करके टू से डिवाइड कर दो। डिवाइड करने से पहले एक बार ऑप्शन भी आप चेक कर लो, क्या ऐसी कोई वैल्यू है जो इन दोनों के बीच में, आ, जो आ रही है, ऐसी एक से ज़्यादा वैल्यू है, क्योंकि जो भी वैल्यू निकालोगे इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ आएगी। तो यहाँ देखो वन फोर्टी इससे बाहर जा रहा है दोनों से, वन ट्वेंटी नाइन दोनों से कम आ रहा है, वन थर्टी सिक्स दोनों से ज़्यादा हो रहा है, केवल एक one thirty three point zero one है जो इन दोनों के बीच में कोई वैल्यू आ रही है। तो जो इसका ऑप्शन, इसके, इससे जो हमारी अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकलेगी वो यही निकलेगी। थोड़ा बहुत आंसर में डिफर हो सकता है, लेकिन हमारा जो राइट आंसर है वो यही बनेगा one thirty three point zero one. अगर ऐसी कोई दो वैल्यू होती जो इसके बीच में आ रही होती तो फिर आप इससे निकाल लेते, जो क्लोजेट वैल्यू आती है इसके वही हमारा आंसर बन जाता। अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करना है, अब कहता है the value of P one zero. अब आपको पी वन जीरो की वैल्यू निकालनी है। अब पी वन जीरो की वैल्यू निकालने के लिए आपको जो डाटा चाहिए, यहाँ पर जो फार्मूला हमारा बनेगा फार्मूला हमारा यहाँ पर क्या बनेगा, हम जब पी जीरो वन निकालते हैं, जो इंडेक्स नंबर है पी जीरो वन निकालते हैं तो उसमें क्या होता है, sigma P one Q zero on the basis of current year. तो यहाँ पर आपको किसी से मल्टीप्लाई वल्टीप्लाई कुछ नहीं करना, सिग्मा पी वन अपॉन में सिग्मा पी जीरो ये होता है। अब हमें उल्टा करना है, तो सिग्मा पी जीरो ऊपर रखना है, सिग्मा पी वन नीचे रखना है। लेकिन अब पी जीरो पी वन निकालने के लिए हमें एक बार फिर ऊपर जाना पड़ेगा। तो पी वन और पी जीरो की वैल्यू हम निकाल लेंगे यहाँ से, जो हमारे पास स्टार्टिंग में दे रखा था। ये आपके पास पी वन है, पी वन आपके पास कितना आएगा देखो, पाँच और दो सात, सात और सात चौदह, तो ये आ गया। मैं इसको अलग से लिख लेता हूँ अभी। वन कैरी करा हमने, one plus one two, two plus two four, four plus four eight, ये आ रहा है एटी फोर, ये आ रहा है आपके पास sigma P zero. P one कितना है, आठ और दो दस, दो और चार छः, छः और पाँच ग्यारह, एक सौ दस। तो सिग्मा जो पी वन है ये हमारे पास आ रहा है एक सौ दस। अब जो तो हमने यहाँ पर वैल्यू निकालनी है किसकी, सिग्मा पी वन जीरो की। नॉर्मली हमसे पी जीरो वन निकालते हैं तो उसमें फार्मूला होता है पी वन अपॉन में पी जीरो, यहाँ पर हो जाएगा पी जीरो अपॉन में पी वन। तो अभी अभी हमने जो पी जीरो निकाला, पी जीरो हमारे पास आया कितना एटी फोर और ये आ गया वन वन जीरो। एटी फोर को आप डिवाइड कर लो वन वन जीरो से, डेसिमल लगाएंगे जीरो आ जाएगा, सेवन पे चला जाएगा, तो ये आ जाएगा आपके पास ये zero fourteen minus seven seven, अब ये जाएगा जीरो पॉइंट सेवन सिक्स। अब यहाँ जीरो पॉइंट सेवन सिक्स तो आपके पास कहीं भी नहीं दे रखा, तो इसकी जो क्लोजेस्ट वैल्यू आएगी आपकी वो यही वाली वैल्यू आएगी, तो ऑप्शन बनेगा आपका एटी का ए। एट्टी वन क्वेश्चन में यहाँ पर भी आपको पार्टनरशिप का क्वेश्चन एक दे रखा है और तीन चार पार्ट आपको दे रखे हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले तो यहाँ पर कहता है कि भाई ए बी सी जो है वो one by three, one by four, one by five इतना जो है वो पार्टनरशिप सब्सक्राइब करते हैं। Part of the capital and the rest was subscribe by the D, और बाकी का जो पार्ट होता है वो डी करता है। तो D is a working partner and gets four percent of the total profit of that. The rest is divided amongst A B and C D in the ratio of their capital. The total amount of profit is this. तो टोटल अमाउंट कितना आपको दे रखा है यहाँ पर टेन लाख। तो टेन लाख में से कितना कितना पार्ट इनको मिलेगा, तो पहले तो आप इनकी रेशो निकालो, इनकी रेशो क्या आएगी। जब आप इनकी रेशो निकालोगे तो देखो पहले डी का पार्ट निकालना पड़ेगा। तो टोटल जब रेशो होता है वो होता है वन, तो वन में से वन में से आपको क्या करना है, ए का पार्ट, बी का पार्ट और सी का पार्ट, इनको प्लस करके टोटल में से माइनस कर दो, वो डी का पार्ट आ जाएगा। तो ये कितना बनेगा, एलसीएम लेंगे यहाँ पर, आ, कितना बन जाएगा, बारह साठ, सिक्सटी एलसीएम बनेगा। तो यहाँ से इसको करोगे आप बीस, यहाँ से करोगे पंद्रह, यहाँ से करोगे बारह, तो ट्वेंटी और थर्टी, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव और फोर्टी फाइव, फोर्टी सेवन, सिक्सटी में से इसको माइनस कर दो, ये आ जाएगा थर्टीन अपॉन में सिक्सटी। तो इसका, इसकी रेशो आ गई थर्टीन अपॉन में सिक्सटी। अब आपको इनमें से ऑप्शन बताना है क्या ऑप्शन होगा। तो हमें क्या करना है कि जो इनका एलसीएम है, तीनों का जो शेयर है कितना आ रहा है, one by three, one by four, one by five, इसका है थर्टीन अपॉन में सिक्सटी। तो रेशो तो हम निक-, जो रेशो निकालनी है इसकी, उसके लिए हम निकाल लेते हैं इसका एलसीएम। एलसीएम आप निकालोगे तो एलसीएम जैसे हमने थ्री फोर फाइव का निकाला था सिक्सटी आया, और ये तो ऑलरेडी है ही सिक्सटी। तो आपको सबको यहाँ पर डिनोमिनेटर को सिक्सटी कर देना है। तो इसका सिक्सटी करोगे डिनोमिनेटर तो बीस आएगा, और दूसरे का करोगे आप तो इसमें आएगा पंद्रह, और इसका करोगे तो आएगा बारह, और इसका हमने निकाला है तेरह। तो यहाँ से तो इसको कैंसिल कर दो, बीस पंद्रह बारह ग्यारह, यहाँ पर देखो क्या है, बीस पंद्रह बारह ग्यारह नहीं तेरह, तो तेरह है, थर्टीन है वो। तो ये हमारे पास ऑप्शन बनेगा इसका एटी वन का बी। अब एटी टू में क्या पूछा है आपसे, इसको हम यहाँ पर लिख लेते हैं रेशो, क्योंकि नीचे जाना पड़ेगा। बीस पंद्रह बारह और तेरह, ये रेशो हमारे पास आई है। टोटल जो प्रॉफिट है वो है टेन थाउजेंड का, चार परसेंट हमें चैरिटी में देना है, ये चीज़ ध्यान रखना है। अब आपसे ए का शेयर पूछा, अब ए का शेयर पूछा तो पहले हम ये तो निकालने कि भाई प्रॉफिटेबल जो, जो अमाउंट उन्हें डिवाइड करना है प्रॉफिट में से वो करना कितना है। तो उसमें से जो दस लाख है, दस लाख में से चार परसेंट आपको चैरिटी देना है। टोटल जो दस लाख है इसका जो चार परसेंट है वो तो चैरिटी में चला जाएगा, तो यानी चालीस हज़ार तो चैरिटी में गया, तो बचा कितना, नौ लाख साठ हज़ार। इतना अमाउंट जो है वो आपको डिवाइड करना है। अब ये जब डिवाइड करोगे आप तो आपसे पूछा है ए का शेयर, तो ए की रेशो हमने निकाली थी, ए की रेशो थी बीस, ए की रेशो बीस थी, टोटल रेशो थी सिक्सटी, ठीक है, इंटू में कर देंगे नाइन्टी सिक्स था, नाइन सिक्स जीरो जीरो जीरो। तो बीस से इसको काटा हमने तीन पे गया, तीन से इसको काटेंगे थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, थर्टी टू और उसके बाद आगे जीरो यानी three lakh twenty thousand. Option बनेगा एट्टी टू का सी। अब निकालते हैं हम एटी, एट्टी थ्री क्वेश्चन में, इसमें बी का शेयर पूछा है, तो बी का शेयर निकालने के लिए बी का जो रेशो थी वो थी फिफ्टीन, तो बी की रेशो फिफ्टीन थी तो यहाँ आएगा फिफ्टीन अपॉन में सिक्सटी, नाइन सिक्स, तो यहाँ पर ये कैंसिल हो जाएगा चार से, चार से आप इसको काटोगे फोर टू ज़ा एट, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो टू लाख फोर्टी थाउजेंड। इसका ऑप्शन बनेगा आपका सी, ठीक है, एट्टी थ्री का ऑप्शन बन गया सी। और उसके बाद फिर ऑप्शन पूछेगा आपसे, मेरे ख्याल सी का पूछेगा, हाँ सी का और फिर नीचे पूछ रहा है आपसे डी का। तो सी की जो रेशो थी वो थी हमारे पास ट्वेल्व, तो सी की रेशो थी ट्वेल्व, टोटल था सिक्सटी। फिर यहाँ पर वही नाइन लाख सिक्सटी थाउजेंड, ये पाँच पे कटेगा, पाँच से आप इसको काटोगे तो आ जाएगा कितना, फाइव वन जा फाइव, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, चार बचा, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, तो वन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड। ठीक है, इसमें एक जीरो एक्स्ट्रा दे रखी है, वन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड। और डी का हम निकालेंगे तो पहले डी की जो रेशो थी वो थी हमारे पास थर्टीन, तो थर्टीन अपॉन में सिक्सटी इंटू में नाइन सिक्स, तो एक जीरो ये कट गई, ये आ जाएगा सिक्सटीन, थर्टीन सिक्स ज़ा सेवेंटी एट, कितना बचा आपके पास सेवन, थर्टीन प्लस में सेवन ट्वेंटी, तो टू लैख एट थाउजेंड तो ये आ गया। लेकिन उसके अलावा उसको चार परसेंट वहाँ पर वो वर्किंग पार्टनर था, वो चैरिटी नहीं थी, वो एक्चुअली चैरिटी बोल गया मैं, वो वर्किंग पार्टनर था, तो वो डी का शेयर था। तो डी का शेयर कितना था, चालीस हज़ार था। तो चालीस हज़ार आप इसमें और ऐड कर दोगे तो ये बनेगा कितना, दो लाख अड़तालीस हज़ार। तो डी का जो शेयर बना वो आ गया two lakh forty eight thousand. तो इस तरह से ये क्वेश्चन जो है सारे 85 के 85 क्वेश्चन हमने कर लिए और आई होप आपको इस वीडियो से जो एनटी का टेस्ट है उसको सॉल्व करने में कुछ हेल्प मिलेगी, कुछ आपको शॉर्टकट समझ में आए होंगे किस तरीके से आप क्वेश्चन के साथ डील कर सकते हैं। और आप सबको आपके एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट। तो इसी शुभकामनाओं के साथ मैं वीडियो आज ख़त्म करता हूँ। Thanks to all of you.